Hi guys and welcome back to the channel DeepakYadavEducation. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 9th of January 2022. तो गाइज आज है तारीख 9 जनवरी 2022 और है संडे। देखेंगे आज के The Hindu Newspaper के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को। इन आर्टिकल्स के रिगार्डिंग अगर आप लोग को नोट्स चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है DeepakYadavEducation. As you can see guys, आप लोग को यह वाला चैनल मिल जाएगा, साथ ही साथ ऊपर वाला चैनल भी मिल जाएगा, दोनों को ही जाकर ज्वाइन कर लेना। यहाँ दोनों चैनल पर आप लोगों को डेली बेसिस पर इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स के regarding notes, dailycurrentaffairs के वीडियो का पीडीएफ और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स को प्रोवाइड करवा दिया जाता है। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है फाकलैंड आइलैंड्स को, चर्चा में है तो अच्छे से मैप में देखना ये एग्जैक्टली कहाँ पर लोकेटेड है। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि upsc प्रीवियस ईयर 2004 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, देखो पहले तो ऑप्शंस के अंदर आपको अलग-अलग यूनियन टेरिटरीज के नाम दिए गए हैं। फिर पूछा गया इनमें से कौन से यूनियन टेरिटरी के अंदर जो ओंग ट्राइब है वो रहती है। ऑप्शन ए बोलता है Andaman Nicobar island, option B Dadra and Nagar Haveli, option C Daman and Diu या फिर ऑप्शन डी लक्षद्वीप। हाँ, दादर नागर हवेली और दमन एंड दीव उस समय अलग-अलग यूनियन टेरिटरी हुआ करता था, लेकिन आज के टाइम पर ये मर्ज हो चुका है। तो क्वेश्चन पुराना है, इसी वजह से यहाँ पर इसको अलग-अलग मेंशन किया गया है। तो इसका सही आंसर आप सभी लोगों को नीचे कॉमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी लोगों को पार्टिसिपेट करना है इसके अंदर, जैसा मैं डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर मैंने आप लोग को नीचे प्रोवाइड करवा दिया है, प्लस टेलीग्राम पर ही प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी जाकर इसको चेकआउट कर सकते हो। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल। देखो कुछ खास एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यहाँ पे बात की गई इलेक्शंस के बारे में। अभी आपको मालूम है आने वाले टाइम पर 5 राज्यों के अंदर ये इलेक्शंस होने वाले हैं। 10 फरवरी से 7 मार्च तक ये इलेक्शंस चलेंगे और एट द लास्ट जो काउंटिंग होती है वोटिंग की, वो काउंटिंग 10 मार्च को होगी। अब यहाँ पर बताया गया, देखो जो इलेक्शंस होंगे वो उत्तर प्रदेश के अंदर 7 फेज में होंगे और मणिपुर के अंदर 2 फेज में होंगे। बाकी जो 3 जगह हैं जैसे पंजाब, उत्तराखंड और गोवा, यहाँ पर आप देख पाओगे एक एक फेज के अंदर ये इलेक्शंस कंडक्ट करवाने वाले हैं। बाकी कुछ ऐसा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट यहाँ पर देखने को मिलेगा नहीं, तो अभी के लिए आप इसको आप स्किप कर सकते हो। नेक्स्ट अगला आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, खासकर इंटरनेशनल रिलेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं, देखो दिसंबर 2021 का जो मंथली करंट अफेयर का कंपाइलेशन है वो मैंने कल अपलोड कर दिया है। कल नहीं, आज मॉर्निंग में उसको अपलोड कर दिया था, प्रीमियर कर दिया था। लगभग 3 घंटे के आसपास का ये वीडियो है। दिसंबर के मंथ के जितने भी करंट अफेयर हैं, जितने भी करंट अफेयर मतलब कि चाहे वो अलग टॉपिक वाइज आप ले सकते हो, चाहे वो पॉलिटी के हों, हिस्ट्री के हों, ज्योग्राफी के हों, इकॉनमी के हों, एनवायरनमेंट के हों, सभी आर्टिकल्स जो कि दिसंबर के मंथ में चर्चा में थे सभी को कंपाइल करके उसका वीडियो रिकॉर्ड करके वो अपलोड कर दिया गया है। और अब क्या होगा, उसका जो पीडीएफ है मैं आप लोगों को वो प्रोवाइड करवा दूंगा, आप लोग उस पीडीएफ को भी डाउनलोड कर लेना, अपने पास उन सारे आर्टिकल्स को रख लेना। उससे होगा क्या, देखो वो जो वीडियो है उससे आप लोग एक रिविजन ले सकते हो, क्योंकि वहाँ पर मैंने एक ओवरव्यू दिया है, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है हम लोगों ने पचास मिनट साठ मिनट की रोज़ वीडियो रिकॉर्ड करते हैं डेली करंट अफेयर के, उसको कंपाइल किया है सिर्फ और सिर्फ तीन घंटे के अंदर। तो वो अपने आप में इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर किसी को कुछ नहीं मालूम है कि हाँ दिसंबर में क्या क्या चर्चा में रहा है, दिसंबर के मंथ के मेरे करंट अफेयर छूटे हैं, तो वो जाकर उसको गो थ्रू कर सकता है। सारे इंटरनेशनल नेशनल करंट अफेयर्स को कवर कर दिया गया। आगे बढ़ते हैं। नाउ यहाँ पर जो आर्टिकल है ये बात करता है इंडिया क्या करेगा, एक्सपोर्ट करेगा मैंगो को टुवर्ड्स यूएस। तो हम लोग आम एक्सपोर्ट करने वाले हैं यूएस में। अभी काफ़ी लंबे समय हो चुका है हम लोगों ने यूएस में ये आम को एक्सपोर्ट नहीं किया है, लगभग दो ढाई साल पहले क्या करते थे, बीच में ये गैप हो चुका है। तो इस गैप के बाद अब हम लोग ये एक्सपोर्ट करेंगे, ऐसी इन्फॉर्मेशन निकल कर आती है। अब ये सारी चीज़ें एक्सपोर्ट की जा रही हैं क्योंकि यहाँ पर एक अग्रीमेंट साइन किया गया है US department of agriculture and department of agriculture and farmer welfare of India. तो इंडिया और यूएस के ये एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के बीच में अग्रीमेंट साइन किया गया। इस अग्रीमेंट के बेसिस पर इंडिया जो है मैंगोज़ को एक्सपोर्ट करेगा टुवर्ड्स यूएस, आपको पता चल गया। और मैंगो के साथ साथ क्या करने वाले हैं, पोमग्रेनेट जो अनार होता है, अनार के साथ साथ यहाँ पे पोमग्रेनेट अरेल, अरेल मतलब अनार के दाने, यहाँ पर इसको भी हम लोग एक्सपोर्ट करने वाले हैं यूएस के अंदर, ऐसी इन्फॉर्मेशन निकल कर आती है। अब हम लोग ये चीज़ें एक्सपोर्ट करेंगे तो यूएस से क्या इंपोर्ट करने वाले हैं, तो यूएस यहाँ पर हमारी कंट्री के अंदर इंपोर्ट करेगा अल्फा लफा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो चेरीज वगैरह है ये यूएस से हम लोग लेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। अगले ही मंथ से क्या होगा, हम लोग इन मैंगोज़ वगैरह को एक्सपोर्ट करना चालू कर देंगे, ये एक इन्फॉर्मेशन निकल कर आती है, तो ध्यान रखना इसके बारे में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल भी बहुत इंपॉर्टेंट है, again GS paper two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से। इंडिया श्रीलंका के जो भी आपने रिलेशंस के बारे में लिख रखा होगा वहाँ पर एक आध पॉइंट इस आर्टिकल में से ऐड कर सकते हो। इंडिया ने क्या किया है, टॉप किया है श्रीलंका के टूरिज्म लिस्ट के अंदर, तो भारत से काफ़ी सारे जो टूरिस्ट हैं वो श्रीलंका पहुँचे हैं, ऐसा ये डेटा निकल कर आता है। तो यहाँ पर ये श्रीलंका का टूरिज्म डेटा खुद बताता है। तो श्रीलंका के अंदर जो टूरिज्म अराइवल हुआ था, मतलब जो टूरिस्ट गए थे दिसंबर के मंथ में, ठीक है, दिसंबर के मंथ में सबसे ज़्यादा टूरिज्म गए, टूरिस्ट गए और इंडिया के टूरिस्ट सबसे ज़्यादा रहे हैं। ये डेटा पब्लिश किया गया श्रीलंका टूरिज्म डेवलपमेंट अथॉरिटी के थ्रू, ये यहाँ पर मेंशन किया गया। और उसके बाद बताया गया, देखो 2020 के अंदर जब अप्रैल की स्टार्टिंग थी, जब हम देख रहे थे कि कोविड नाइन्टीन काफ़ी तेज़ी से फैल चुका था और मतलब लगातार चर्चा हो रही थी, तो इसके डर की वजह से काफ़ी सारे रिस्ट्रिक्शंस लग चुके थे टूरिज्म के ऊपर, आपको पता है कोई कहीं पर घूमने नहीं जा रहा था, ट्रैवलिंग वगैरह सब कुछ बैन कर रखी थी। लेकिन उसके बाद यहाँ पर धीरे धीरे चीज़ें रिवाइव होती हैं। दिसंबर 2020 के अंदर क्या होता है, जो ये कंट्री के अंदर चीज़ें धीरे धीरे ओपन होती हैं। ग्रेजुअली ओपन होने के बाद आप कह सकते हो जो इनका इकोनॉमिक इंपैक्ट पड़ा था पेंडेमिक का इनकी इकॉनमी के ऊपर, वो थोड़ा सा सही होता है क्योंकि टूरिज्म सेक्टर रिवाइव करने लगता है। टूरिज्म से, क्योंकि देखो श्रीलंका के अंदर जो ज़्यादातर पैसा आ रहा है वो टूरिज्म से आ रहा है। यहाँ पर लोग घूमने जाते हैं, अब घूमने जाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर पैसा भी खर्चेंगे। अब पैसा खर्चेंगे तो इससे क्या होगा, कंट्री की इकॉनमी के अंदर वहाँ पे वो सर्कुलेट होगा, तो उससे यहाँ पर उनकी इकोनॉमी के अंदर एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन मिलता है। तो काफ़ी बड़ी इकॉनमी यहाँ पर डिपेंड करती है श्रीलंका की टूरिज्म के ऊपर। तो उसके बाद यहाँ पर बताया गया कि ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर चीज़ें रिवाइव हो रही थी, दिसंबर के मंथ में थोड़ी सी चीज़ें रिवाइव हुई, ये 2020 की बात चल रही है जब कोरोना काफ़ी तेज़ी से फैला था। फिर साल 2021 आता है, तो साल 2021 के अंदर टूरिज्म, जो टूरिज्म है वो तेज़ी से इंक्रीज़ हुआ। अब यहाँ पर तेज़ी से इंक्रीज़ होना चालू हुआ। फिर उसके बाद यहाँ पर बताया गया लगभग श्रीलंका के अंदर दिसंबर के मंथ में 89,506 टूरिस्ट गए थे, ठीक है, जिसमें से 23,566 जो टूरिस्ट थे वो सिर्फ और सिर्फ इंडिया से बिलोंग करते थे। मतलब 26.3 टूरिस्ट, 26.3% जो टूरिस्ट थे वो इंडिया से बिलोंग करते थे। तो इंडिया का एक काफ़ी बड़ा रोल रहा है श्रीलंका के टूरिज्म में, एग्जैक्टली इस आर्टिकल का ये कहना है, ठीक है। फिर उसके बाद जनवरी 2021 से लेकर दिसंबर 2021 की बात हो रही है, मतलब पिछला साल जो कि अभी निकला है। तो पिछले साल के अंदर भी यहाँ पर ये टूरिज्म के अंदर बात करें तो इंडिया का कंट्रीब्यूशन काफ़ी बड़ा रहा है। इनफैक्ट 42% तक जो विजिटर्स थे श्रीलंका के अंदर वो सिर्फ और सिर्फ भारत से गए हैं, वो भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद रशिया, यूके, जर्मनी से भी काफ़ी सारे जो टूरिस्ट थे वो यहाँ पर श्रीलंका पहुँचे, ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड करवाई गई है। तो इतना ही ध्यान रखना, ज़्यादा यहाँ पर कुछ है नहीं, बस यही डेटा यहाँ पर बताया गया कि ऐसा ही साल 2019 के अंदर हुआ था। साल 2019 के अंदर देखो, साल 2020 में कोरोना आया, साल 2020 में जब कोरोना आया तो काफ़ी सारी चीज़ों के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लग चुके थे, इकॉनमी वगैरह दुनिया भर की डाउन हो चुकी थी। लेकिन उससे पहले वाला जो साल 2019 था वो काफ़ी अच्छा चल रहा था श्रीलंका के लिए भी, काफ़ी सारे टूरिज्म होता था वहाँ पर, काफ़ी सारे टूरिस्ट आते थे, बहुत सारा पैसा वो लोग जनरेट करते थे। लेकिन वो चीज़ें कहीं ना कहीं यहाँ पर अभी अटक चुकी हैं और अभी सिचुएशन काफ़ी पीछे जा चुकी है, ऐसा यहाँ पर देखने को मिला है श्रीलंका के अंदर, ये इस आर्टिकल के अंदर मैंशन किया गया। फिर उसके बाद यहाँ पर बताया गया कोविड नाइन्टीन के अंदर कैसे सिचुएशन यहाँ पर संभाली है, कोविड नाइन्टीन रिस्ट्रिक्शंस के बेसिस पर सारी चीज़ें चलाई हैं श्रीलंका ने, वो यहाँ पर मेंशन की गई हैं। बस इतना ज़रूर ध्यान रखना कि हाँ, श्रीलंका की टूरिज्म लिस्ट के अंदर इंडिया एक बहुत बड़ा महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है। उसके बाद अगले आर्टिकल पर आते हैं। जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो बात करता है L C A M K one A के बारे में। अब यहाँ पर ये जो फाइटर एयरक्राफ्ट है, खासकर हम लोग बात करें ये लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है, इनको हम लोग यहाँ पर जल्दी से ही लेने वाले हैं, मतलब हमारा एक हमारी कंट्री के अंदर जल्दी से इसको इंडक्ट किया जाएगा। अभी इसके ऊपर काम चल रहा है तो इसके ऊपर यहाँ पर ये आर्टिकल आए, ठीक है। ये जो लार्जर एयरक्राफ्ट आपको देखने को मिलेंगे इनको हम लोग अब साल 2023 के एंड तक अपने कंट्री के अंदर इंडक्ट कर लेंगे, ऐसा हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का कहना है। मैं आपको समझाऊंगा ये लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट क्या होते हैं, एम के वन ए क्या है, एम के टू क्या है, सारी चीज़ें अच्छे से समझाने की कोशिश करूँगा। यहाँ पे अगर हम बात करें जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है, ठीक है, अब इन्होंने यहाँ पर एक्सपेक्ट क्या किया है, इन्होंने यहाँ पर एक्सपेक्ट ये किया हुआ है कि जो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है जिसका नाम है Tejas, light combat aircraft Tejas अलग है, तेजस को हम लोग यहाँ पर क्या करने वाले हैं, इस साल तक एक तरीके से साल 2022 के अंदर हम लोग लेकर आने वाले हैं, हमारी इंडियन एयरफोर्स को देने वाले हैं, एक फाइनल क्लियरेंस उसको मिल जाएगा, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है एयरक्राफ्ट है तो हम लोग अपने इंडियन एयरफोर्स के लिए बना रहे हैं, तो तेजस हम लोग इंडियन एयरफोर्स को इस साल तक प्रोवाइड करवा देंगे। उसके बाद ये बोलते हैं जो एल सी ए मतलब light combat aircraft M K one A है, इसके अंदर भी बहुत सारे एनहेंसमेंट्स आपको देखने को मिलेंगी। इसको भी हम लोग इस साल के मिडिल तक जो है एक तरीके से इसके ऊपर काम किया जाएगा और इस साल के मिडिल तक हम लोग इसको लेकर आने वाले हैं, ये भी यहाँ पे बताया गया। और कोशिश ये रहने वाली है कि जो छः से आठ लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट हैं वो इस साल तक हम लोग यहाँ पर लेकर आएँ, मतलब इसको हम लोग एक तरीके से बिल्कुल बनाकर हम लोग लेकर आए अपने कंट्री के अंदर, ठीक है।
मतलब कंट्री के अंदर ही इसका सबका प्रोडक्शन चलेगा, ये तो आपको पता ही है। उसके बाद यहाँ पर क्या बोला गया, देखो यहाँ पर तीन एयरक्राफ्ट के बारे में चर्चा की गई है, आपने देख लिया। एक तो तेजस के बारे में चर्चा की गई है जिसको इस साल लाने की बात की गई है। उसके बाद light combat aircraft M K one A के बारे में चर्चा की गई है। उसके बाद एम के वन ए के साथ साथ एम के टू के बारे में भी चर्चा की गई है। एम के टू को भी हम लोग फीचर करेंगे और जल्दी यहाँ पर इसके ऊपर भी काम किया जाएगा। दो हज़ार तेईस चौबीस तक हम लोग इसको भी यहाँ पर इंडक्ट करेंगे, ऐसा बताया है। ठीक है, जो पहले तीन एयरक्राफ्ट हैं एम के टू के, इसको भी हम लोग लेकर आएंगे, ऐसा यहाँ पर हमारे पास इन्फॉर्मेशन आती है। पहले तो मैं आप लोग को इन एयरक्राफ्ट्स के बारे में बताता हूँ, फिर चीज़ें और अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, पहले आप लोग एयरक्राफ्ट्स के बारे में समझो। सबसे पहली बात, लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस के बारे में चर्चा करते हैं। आर्टिकल हमारा जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर science and tech, defence technology सारे पॉइंट्स यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। जो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट प्रोग्राम है, देखो इसको समझना होगा, आप नाम समझ पा रहे होंगे लाइट कॉम्बैट, तो यहाँ पर जो एयरक्राफ्ट है इनका वजन थोड़ा सा हल्का देखने को मिलेगा। तो ये जो प्रोग्राम है इसकी स्टार्ट जो इसको इसकी स्टार्टिंग है वो यहाँ पर हमारे सरकार के थ्रू करी गई थी 1984 के अंदर। तो मतलब इसको स्टार्ट 1984 में किया गया था और तब इन्होंने एस्टेब्लिश किया क्या, एरोनॉटिकल डेवलपमेंटल एजेंसी, ताकि हम लोग क्या कर सकें, एलसीए प्रोग्राम को मैनेज कर सकें। तो एक एजेंसी को बनाया गया था इस पूरे प्रोग्राम को मैनेज करने के लिए, जिसमें हम लोग लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट बनाने वाले थे। अब यहाँ पर जो ये लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है ये क्या करते, ये हमारे पुराने वाले फाइटर प्लेन को रिप्लेस कर देंगे। ठीक है, जैसे कि मिग 21 फाइटर प्लेन है, ये काफ़ी बूढ़ा हो चुका है, बहुत पुराना हो चुका है, तो यहाँ पर अब क्या होगा, इसको रिप्लेस कर दिया जाएगा। अब ये जो एयरक्राफ्ट्स हैं, जैसे कि तेजस के बारे में चर्चा हो रही है, इसको डिज़ाइन करने के लिए यहाँ पर कौन कौन सी बॉडीज़ काम करेंगी, एरोनॉटिकल डेवलपमेंटल एजेंसी आपको देखने को मिलेगी, जो कि एक तरीके से डीआरडीओ के अंदर काम कर रही है, यानी डीआरडीओ का एक लैबोरेटरी है, department of defence research and development, इनके अंडर में यहाँ पर काम किया जाता है। लेकिन इसको मैन्युफैक्चर कौन करेगा, इसको बनाएगा कौन, तो यहाँ पर इसको बनाया जा रहा है state owned Hindustan aeronautics limited के थ्रू। तो आपको मालूम होगा हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड अपने आप में डिफेंस इक्विपमेंट में काफ़ी टॉप की कंपनी मानी जाती है भारत की। ठीक है, उसके बाद अब इसके फीचर्स के बारे में अगर हम लोग बात करें तेजस के बारे में, तो यहाँ पर देखो लाइट होगा, छोटा होगा, और यहाँ पर काफ़ी मतलब इसकी जो इस प्रकार की जो टेल होती है वो यहाँ पर देखने को मिलेगी नहीं। तो यहाँ पर टेललेस एक तरीके से ये पूरा का पूरा एयरक्राफ्ट होगा, जिसकी स्पीड भी काफ़ी अच्छी खासी होगी। ठीक है, सुपरसोनिक फाइटर एयरक्राफ्ट होने वाला है अपनी क्लास का जो ये तेजस होगा। और एक तरीके से इसको इस प्रकार से डिज़ाइन किया गया कि इसके अंदर हम लोग काफ़ी सारी मिसाइल्स को लेकर चल सकते हैं, air to air, air to surface और भी बहुत सारे वेपन्स वगैरह को लेकर चल सकते हैं। ये यहाँ पर इसके अंदर कैपेबिलिटी देखने को मिलेगी। एयर टू एयर रिफ्यूलिंग भी की जा सकती है, हवा में इसकी रिफ्यूलिंग की जा सकती है। उसके बाद इसका जो मैक्सिमम पेलोड कैपेसिटी है वो चार हज़ार किलोग्राम तक का यहाँ पर इसमें हम लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, लोड रख सकते हैं। उसके बाद आप कह सकते हो इसकी जो मैक्सिमम स्पीड है वो मार्क 1.8 के आसपास देखने को मिलेगी और इस एयरक्राफ्ट का जो रेंज है वो 3000 किलोमीटर के आसपास का है। तो तेजस अपने आप में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एयरक्राफ्ट देखने को मिलेगा। तेजस के अपने आप में बहुत सारे वेरिएंट्स भी हैं, आपको मालूम होगा। तेजस ट्रेनर है, L C A navy, L C A Tejas जिसके बारे में आप लोगों ने अभी पढ़ा, L C A Tejas M K one A, ये सारे आपको देखने को मिलेंगे। ये सब एयरक्राफ्ट्स हैं जो कि अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। आई होप आप लोग क्लियर कर चुके होंगे एल सी ए तेजस क्या है। उसके बाद इसी आर्टिकल में बताया गया जो light combat aircraft M K two है, एम के टू के बारे में बात करें तो ये काफ़ी थोड़ा सा बड़ा होने वाला है, ठीक है, साइज़ में। प्लस उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे इसको अभी, अ, काम स्टार्ट किया गया है और साथ ही साथ यहाँ पर बोला गया कि 2023 के एंड तक हम लोग इसको लेकर आ पाएंगे, ठीक है, इसको पूरी तरह से तैयार करके लेकर आ पाएंगे। तो 2023 तक हम लोग अभी L C A M K two के लिए वेट करने वाले हैं, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। तो इस आर्टिकल के अंदर सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ों के ऊपर ध्यान रखना है, एल सी ए तेजस जिसके बारे में आप लोगों ने अभी पढ़ा। अब यहाँ पर हम लोग L C A M K two के बारे में बात करते हैं। एग्जैक्टली यही बताया जा रहा है कि यहाँ पर इस साल तक हम लोग इन एयरक्राफ्ट्स को लेकर आने वाले हैं। अब जब एयरक्राफ्ट्स को लेकर आएंगे तो इससे हमारी इंडियन एयरफोर्स की जो पावर्स हैं, डिफेंस पावर्स हैं, वो और ज़्यादा इन्हेंस हो जाएंगी। L C A M K two के बारे में बात करें तो ये एक 4.5 जनरेशन एयरक्राफ्ट देखने को मिलेगा जो कि यूज़ किया जाएगा हमारे इंडियन एयरफोर्स के थ्रू। ये क्या ये क्या करेगा, ये भी हमारे पुराने वाले जो मिराज 2000 क्लास ऑफ एयरक्राफ्ट है उनको रिप्लेस कर देगा। जो मिराज एयरक्राफ्ट्स हैं उनको हटा देगा, ये नए एयरक्राफ्ट्स हमारे पास आ जाएंगे क्योंकि इनके पास एक ब-, बड़ा सा इंजन है, प्लस जो पेलोड कैपेसिटी है वो भी 6.5 टन की देखने को मिलेगी। तो अपने आप में काफ़ी, अ, ज़्यादा मतलब आप कह सकते हो स्ट्रेंथ वाला ये एक तरीके से एयरक्राफ्ट देखने को मिल जाएगा। ये जो टेक्नोलॉजी है इसको ऑलरेडी यहाँ पर डेवलप करी गई है इन लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के अंदर, तो आपको ध्यान रखना है। एल सी ए जो प्रोग्राम है इसके बारे में आपको बता ही चुका हूँ, इसकी स्टार्टिंग कैसे हुई थी। एल सी ए प्रोग्राम को हम इसलिए लेकर आए थे ताकि मिग 21 एयरक्राफ्ट्स को, जो फाइटर एयरक्राफ्ट्स है उनको रिप्लेस कर सके। पुराने एयरक्राफ्ट्स को बेसिकली रिप्लेस करने के बारे में चर्चा की जाती है। और तेजस के कौन कौन से वेरिएंट्स है ये मैंने अभी आपको तुरंत ही बताया था, ठीक है, तो ध्यान रखना। तो अभी इन वेरिएंट्स को, खासकर इन एयरक्राफ्ट्स को हम लोग अपने कंट्री के अंदर लेकर आने वाले हैं, बेसिकली कंट्री के अंदर बनाएंगे तो ऑब्वियस ही बात है इसको हम लोग यूज़ करने वाले हैं। तो ये यहाँ पर इसका मेन मकसद है। काफ़ी सारा पैसा अनाउंस किया गया था रिसेंटली। हम लोग लास्ट फरवरी से चर्चा कर रहे हैं। लास्ट फरवरी में जो हमारी डिफेंस मिनिस्ट्री है उन्होंने लगभग 48,000 की जो करोड़ डील, अ, 48,000 करोड़ रुपए की जो ये डील है ये एच ए एल के साथ कर ली थी, ताकि हम लोग क्या कर सकें 83 light combat aircraft M K one A को लेकर आएँ। तो ये सारा काम कर रहा जा रहा है। तो अभी यहाँ पे साल लगते रहेंगे धीरे धीरे और ये हमारे पास एयरक्राफ्ट्स आते रहेंगे। तो यहाँ पे इतना ध्यान मत रखना, ये नहीं पूछा जाएगा कि हाँ कितने साल में, कौन से साल में कौन सा एयरक्राफ्ट आएगा, ये नहीं पूछा जाएगा। इतना ज़रूर ध्यान रखना कि हाँ लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट क्या है, ये वैरायटीज़ क्या है तेजस की, इसके क्या स्पेसिफिकेशंस है, वो मैंने आप लोगों को एग्जैक्टली बता ही दिए हैं। और ये सारी चीज़ें जो कि आप लोगों ने अभी नीचे नोट्स की फॉर्म में देखी हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पे तो आपको मिलती हैं, लेकिन साथ साथ क्या है टेलीग्राम पर आप लोग जाकर उसको ले सकते हो। टेलीग्राम पर चैनल है Deepak Yadav Education नोट्स के नाम से, जैसे मैंने आपको बताया, उस चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पर मैंने आपको सारी चीज़ें डायरेक्टली दे रखी हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या हो सकता है, अ, पीडीएफ से ज़्यादा अच्छा है यहाँ पर ये, क्यों ये सिस्टम इसलिए अच्छा है क्योंकि आप लोग ऑनलाइन नोट्स को बना सकते हो। अब देखो मैंने आपको पढ़ा दिया, अब आपको रीड करने की भी इतनी ज़्यादा ज़रूरत रहेगी नहीं, वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आप लोग एक बार नज़र मार सकते हो। उसके बाद कॉपी पेस्ट करना, कॉपी पेस्ट करने के बाद मतलब कॉपी पेस्ट करने का मतलब है जहाँ पर भी आप लोग अपने ऑनलाइन नोट्स बना रहे होंगे। ऑनलाइन नोट्स अलग-अलग तरीके से बन सकते हैं यार, एवर नोट डाउनलोड कर सकते हो, एवर नोट बना सकते हो, या वन नोट में, कहीं पर भी सैमसंग नोट्स के अंदर कहीं पर भी आप अपने नोट्स, नोट्स को प्रिपेयर कर सकते हो। करना क्या है, टेलीग्राम से वो चीज़ें कॉपी पेस्ट करना, ठीक है, और कॉपी करने के बाद अपने जो जाकर एक तरीके से जहाँ पर भी आप नोट्स बना रहे होंगे वहाँ पर पेस्ट कर देना, ठीक है। इससे क्या होगा, आपके जो नोट्स है वो एक ऑर्गेनाइज वे में आप तैयार कर सकते हो। ऑर्गेनाइज वे में कहने का मतलब यह है जीएस पेपर थ्री का एक अलग पार्ट बना लेना, ठीक है, और जीएस पेपर टू का अलग पार्ट बना लेना, जीएस पेपर थ्री के अंदर सब सेक्शंस बना लेना, एनवायरनमेंट के, इकोलॉजी के, डिफेंस के, साइंस एंड टेक के, तो ऐसे करते हैं, ठीक है। एवरनोट के अंदर आप देख पाओगे काफ़ी सारी स्पेसिफिकेशंस दे रखे हैं, ऐसे आप कर सकते हो। अलग अलग सेक्शंस को डिवाइड करो, वहाँ पर कॉपी पेस्ट करके रखो। फिर लास्ट में क्या कर सकते हो कि हाँ भाई एनवायरनमेंट के ये सारे आर्टिकल्स थे, इकोलॉजी के ये वाले सारे आर्टिकल्स थे, साइंस एंड टेक के ये वाले आर्टिकल थे, हिस्ट्री के ये वाले आर्टिकल थे, तो यहाँ पर ये इस मतलब पार्ट वाइज में आप लोग पढ़ सकते हो। तो जो ऑनलाइन है ना वो आप बहुत ज़्यादा ईजिली, बहुत ज़्यादा आसान और बहुत ज़्यादा इफेक्टिव वे में कर सकते हो। तो ऑनलाइन नोट्स भी ज़रूर प्रिपेयर करा करो। बाकी यहाँ पर आपको कैसे प्रिपेयर करते हैं उसके ऊपर भी मैं कोशिश करूँगा एक वीडियो लेकर आ जाऊँ कि एवरनोट वगैरह कैसे यूज़ करते हैं, तो मैं आपको बता दूँगा, क्योंकि मैंने काफ़ी लंबे समय से यूज़ किया है तो मैं आपको बता सकता हूँ, काफ़ी हद तक हेल्प मिलती है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में घड़ियाल्स के बारे में चर्चा की गई है। घड़ियाल्स के बारे में मैंने आप लोगों को पहले भी काफ़ी बार पढ़ाया है, ठीक है, और मेरे ख्याल से पता है पिछले से पिछले संडे में घड़ियाल्स चर्चा में थे और अब यहाँ पर एक संडे छोड़कर वापस से संडे में चर्चा में आ चुके हैं। लेकिन घड़ियाल्स के साथ साथ एक नेशनल पार्क भी है जिसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। फिलहाल देखो अब क्या है ना, इस आर्टिकल में टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करना है। करना क्या है, घड़ियाल्स के बारे में पढ़ा आपने, लिखा क्या है, घड़ियाल्स जो है यहाँ पर क्या होंगे, ओरंग नेशनल पार्क में रिटर्न होंगे, ठीक है। आपको ओरंग नेशनल पार्क के बारे में जानना है, घड़ियाल्स के बारे में जानना है और उसका यहाँ पर इस आर्टिकल को खत्म करना है, क्योंकि बाकी बहुत सारी बकवास है, इतना एरिया बड़ा है, इतना एरिया घटा है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर वो हमारे काम की है नहीं। मैं आपको वो अलग से चीज़ें बता दूंगा। अगर हम बात करें तो आर्टिकल के अंदर बताया गया कि घड़ियाल्स रिटर्न होंगे ओरंग नेशनल पार्क के अंदर। तो पहले तो आपको जानना होगा घड़ियाल्स होते क्या हैं। ये मगरमच्छ होते हैं, जैसा पिक्चर आप लोग देख पा रहे होंगे। इन मगरमच्छ की जो चोंच है कितनी लंबी है, चोंच ही कह सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है ना, बहुत लंबे समय से ये जो घड़ियाल्स हैं ये ओरंग नेशनल पार्क के अंदर नहीं रहे, मतलब ख़त्म हो चुके थे साठ साल पहले, बहुत लंबे समय से यहाँ पर देखने को नहीं मिले। तो सरकार प्लान ये कर रही है इन घड़ियाल्स को वापस रिटर्न किया जाए, यहाँ पर लाया जाए और उनको एक प्रोटेक्शन दी जाए, ठीक है। फिर वो कुछ टाइम बाद क्या करेंगे, ब्रीडिंग करेंगे और उससे पॉपुलेशन उनकी इंक्रीज होगी, क्योंकि घड़ियाल्स आज के टाइम पर एक ऐसा एनिमल है जो कि काफ़ी हद तक खतरे में है, ठीक है। तो ये चीज़ें हम लोग को देखने को मिलती है। तो घड़ियाल्स की बात करें तो article G S paper three environment के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अगर हम लोग इसको देखें, सबसे पहली बात घड़ियाल्स, तो इसको हम लोग कभी कभी गैवियाल्स भी बोलते हैं। ये बेसिकली एक एशियन क्रोकोडाइल है और ये अलग से ही पहचाना जा सकता है। क्यों? क्योंकि इसका जो लंबा सा मुंह है, आप देख पाओगे लंबा सा और पतले सी स्नाउट देखने को मिलेगी, जैसा आप लोग पिक्चर में देख पा रहे होंगे ये, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पर इसकी स्नाउट देखने को मिलती है और ऐसा अलग ही यहाँ पर आपको ये क्रोकोडाइल पाया जाता है, मतलब इसकी एक यूनिक सी आइडेंटिफिकेशन है। उसके बाद इंडिया के अंदर अगर हम बात करें तीन प्रकार की क्रोकोडाइल की, यानी मगरमच्छ की प्रजातियां पाई जाती हैं, तो तीन प्रकार की प्रजातियां पाई जाती हैं, तो आप इसको आराम से याद ध्यान याद रख सकते हो, ध्यान रख सकते हो। तो इसमें पहली है घड़ियाल, जिसको हम लोग गैवियलिस गैंगेटिकस बोलते हैं। ये आईयूसीएन रेड लिस्ट के अंदर क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर आता है। दूसरा मगर क्रोकोडाइल है, ठीक है, जिसको हम लोग क्रोकोडाइलस प्लोरिस्टरिस कहते हैं। उसके बाद सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल है, जिसको हम लोग क्रोकोडाइलस पोरोसस बोलते हैं। तो ये तीन प्रकार की यहाँ पर क्रोकोडाइल्स की प्रजातियाँ नजर आती हैं। घड़ियाल्स का हैबिटेट क्या है, मतलब कहाँ पर रहते हैं ये एग्जैक्टली? तो नेचुरल हैबिटेट की बात करें तो फ्रेश वाटर्स में रहना पसंद करते हैं। भारत के अंदर जो नदन पार्ट है वहाँ पर फ्रेश वाटर्स के अंदर यहाँ पर घड़ियाल्स आपको देखने को मिलेंगे।
एक और प्राइमरी हैबिटेट है वो है चंबल रिवर। चंबल रिवर अपने आप में एक सहायक नदी है यमुना नदी की, ठीक है, तो यहाँ पर इसके बारे में ध्यान रखना। और क्या है, यहाँ के बाद जो सेकेंडरी हैबिटेट है वो है घाघरा नदी, गंडक नदी, उसका बाद गिरवा रिवर हो गया, रामगंगा रिवर हो गई, सोन रिवर हो गई। तो ये सारी नदियाँ यहाँ पर भी आपको घड़ियाल देखने को मिल जाते हैं, सेकेंडरी हैबिटेट है। लेकिन सबसे ज़्यादा आपको कहाँ पर देखने को मिलेंगे, नदन पार्ट में, फ्रेश वाटर्स के अंदर, प्लस चंबल रिवर के अंदर, उसके बाद यहाँ पर बाद में इन सारी रिवर्स के अंदर आपको घड़ियाल देखने को मिल जाते हैं। और सबसे खास बात क्या है ना, जहाँ पर जिस भी पानी में घड़ियाल्स प्रेजेंट है तो ये समझ लेना वो पानी बिल्कुल साफ है। ऐसा क्यों? क्योंकि घड़ियाल्स को साफ पानी में रहना ही पसंद है। अब इसके कंजर्वेशन एफर्ट्स के ऊपर हम लोग बहुत तरीके से काम कर रहे हैं, मतलब कि इनकी प्रोटेक्शन के ऊपर, जैसे मैंने आपको बताया ना, ये खतरे में काफ़ी ज़्यादा हैं, इनको बचाने के ऊपर शुरू से ही फोकस रखा गया है। अलग-अलग सेंटर्स को बनाया गया है, ब्रीडिंग सेंटर्स को बनाया गया है, लखनऊ के अंदर बनाया गया, उत्तर प्रदेश के अंदर, ताकि हम लोग क्या करवा सकें, इन घड़ियाल्स के अंदर ब्रीडिंग करवा सकें और इनसे इनकी जो पॉपुलेशन है वो इंक्रीज़ हो। प्लस आज के टाइम पर इनको खतरा क्या है, खतरा है देखो क्या है, नदी में रह रहे हैं तो इससे रिवर पॉल्यूशन काफ़ी बड़ा, मतलब ज़्यादा इंक्रीज़ हो रहा है। अब क्या है, वाटर पॉल्यूशन जब बढ़ रहा है कंट्री के अंदर, इनफैक्ट दुनिया भर के अंदर, तो इससे यहाँ पर इन क्रोकोडाइल्स को काफ़ी सारी परेशानियाँ हो रही हैं। डैम का कंस्ट्रक्शन हो रहा है और यहाँ पर फिशिंग ऑपरेशन चलाए जा रहे हैं मैसिव स्केल्स के अंदर, फ्लड्स आ जाती हैं, तो उसकी वजह से भी यहाँ पर क्या है, इन क्रोकोडाइल्स को काफ़ी हद तक खतरा झेलना पड़ता है। इलीगल सैंड माइनिंग होती है, इलीगल तरीके से पोचिंग की जाती है, इनका अवैध तरीके से व्यापार किया जाता है, तो उसकी वजह से भी आप कह सकते हो कि यहाँ पर इनको काफ़ी बड़ा खतरा पहुँच चुका है। तो अभी फ़िलहाल क्या बोला गया, अभी फ़िलहाल ये बोला गया सरकार फोकस ये कर रही है कि इन क्रोकोडाइल्स को ओरंग नेशनल पार्क के अंदर वापस लाया जाए और इनको बचाया जाए, फिर ये कुछ साल बाद ब्रीडिंग करेंगे और उसके बाद इनकी जो पॉपुलेशन है वो इंक्रीज होगी। अब इसके अंदर आपने घड़ियाल्स के बारे में पढ़ा। दूसरा इसी आर्टिकल में है ओरंग नेशनल पार्क, तो क्या है ये मैं आपको बताता हूँ। ओरंग नेशनल पार्क को पहले हम लोग राजीव गांधी ओरंग नेशनल पार्क के नाम से जानते थे, आपको मालूम होगा। ये कहाँ पे लोकेटेड है? ये ब्रह्मपुत्र रिवर की नदन बैंक पर लोकेटेड है। अब ये एक्जैक्टली कौन सी जगह पर लोकेटेड है? असम के अंदर। असम के अंदर जो सोनितपुर डिस्ट्रिक्ट है वहीं पर आपको ये ओरंग नेशनल पार्क देखने को मिलने वाला है। ठीक है, इस पार्क को एस्टेब्लिश किया गया था as a wild life sanctuary 1985 में, फिर उसके बाद इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया 1999 के अंदर। ठीक है, ये हमारी कंट्री का फोर्टी नाइन्थ टाइगर रिजर्व है, इसके बारे में ध्यान रखना। इसको नोटिफाई किया गया 2016 के अंदर। उसके बाद आपको ये बताना है लास्ट टाइगर रिजर्व कौन सा है जो कि ऐड किया गया था इस लिस्ट के अंदर। ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पे बोला जाता है इसको मिनी काजीरंगा पार्क भी बोला जाता है, ऐसा आईयूसीएन की साइट बताती है, क्योंकि यहाँ पर आप देख पाओगे काफ़ी सारा जो लैंडस्केप है इसका जो एरिया है वो काफ़ी सिमिलर देखने को मिलता है काजीरंगा नेशनल पार्क से। ठीक है, ये भी यहाँ पर बताया जाता है। फिर उसके बाद इसी ओरंग नेशनल पार्क के अंदर आप राइनोसोरस वगैरह भी देख पाओगे, बहुत सारे देखने को मिलते हैं। प्लस उसके बाद यहाँ पर अभी ओरंग नेशनल पार्क के अंदर क्या एक अपडेट करने के बारे में चर्चा की जा रही है वो आपको मालूम ही है। एक अगर हम बात करें एक लेटेस्ट जो हमारे पास डेटा है, डेटा किस चीज़ का है? एनटीसीए का, मतलब नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी का। ये डेटा 2017 का है। जनवरी से लेकर मार्च 2017 के बीच में ओरंग जो नेशनल पार्क है यहाँ पर जो टाइगर डेंसिटी है वो काफ़ी सारी आपको देखने को मिलेगी, मतलब टाइगर्स काफ़ी सारे देखने को मिलेंगे। लगभग 35.44 टाइगर्स पर 100 स्क्वायर किलोमीटर पर ये देखने को मिल जाते हैं, जो कि अपने आप में काफ़ी ज़्यादा थे। और यहाँ पर आप देख पाओगे जो डेंसिटी है कहीं ना कहीं काजीरंगा से भी ज़्यादा हाईएस्ट डेंसिटी देखने को मिल रही थी। ठीक है, ये पुराना डेटा है तो इसके बारे में ध्यान रखना। फिलहाल ओरंग नेशनल पार्क के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया है।
बाकी और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉपुलर नेशनल पार्क्स है आसाम के अंदर, जैसे ओरंग के बाद यहाँ पे कैसा हो गया काजीरंगा, मानस, नमेरी, तिब्रू साइखोवा, रायमोना, ठीक है, देंग पितकई, तो ये सारे यहाँ पर आपको नेशनल पार्क्स भी आसाम के अंदर देखने को मिल जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, आते हैं पेज नंबर टेन के ऊपर, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। अगेन कजाकिस्तान के बारे में चर्चा की गई है, इसको सबसे लास्ट में देखेंगे क्या अपडेट आया है, ठीक है, क्योंकि इसको हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं तो लास्ट में इसको कवर करेंगे, क्योंकि कल भी मैंने कजाकिस्तान के बारे में पढ़ाया, क्या क्राइसिस क्रिएट हुए, परसों भी मैंने इसके बारे में पढ़ाया, तो लास्ट में हम लोग इसको एक बार देख लेंगे एग्जैक्टली अब क्या नया अपडेट निकल कर आया है। पहले तो कुछ नया पढ़ते हैं, यहाँ पर कुछ नया आर्टिकल आ चुका है। नए में क्या है, देखो मालदीव्स ने कुछ डील्स को साइन कर लिया है चाइना के साथ, और चाइना ऑब्वियस सी बात है आज के टाइम पर काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट, काफ़ी सारा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कर चुका है मालदीव्स में। तो यहाँ पर हम लोग इसको डिस्कस करेंगे आखिरकार क्या हुआ है। तो मालदीव्स और चाइना ने सैटरडे में एक बायलेटरल एग्रीमेंट को साइन किया है। ये साइन कब किया गया? जब चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर वांग यी ये यहाँ पर आज के टाइम पर विजिट पर हैं, ठीक है। ये आप कह सकते हो कि इंडियन ओशन आर्किपेलागो के साथ आप कह सकते हो जो मतलब कि एक इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करें, मतलब मालदीव्स के साथ इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए इन्होंने ही अग्रीमेंट किया है। अब ये कर क्या रहे हैं, ये आज के टाइम पर विजिट पर गए हैं, ये एक तरीके से मालदीव्स के अंदर हैं, ठीक है, मालदीव्स के अंदर फ्राइडे में पहुंचे। उसके बाद ये कहाँ कहाँ पर और जाएंगे, जैसे Eritrea, Kenya, island nation of Comoros हो गया, मालदीव्स, श्रीलंका, तो इन पांच कंट्रीज़ की विजिट पर हैं ये, जिसमें से अभी आज के टाइम पर ये मालदीव्स के अंदर हैं। और मालदीव्स के अंदर जाकर इन्होंने यहाँ पर काफ़ी पैक्ट साइन करे और बताया कि मालदीव्स के अंदर आज के टाइम पर ये गए हैं और इससे क्या हुआ, एक सेलिब्रेशन हुआ है। सेलिब्रेशन क्या हुआ है कि मालदीव्स और चाइना के जो रिलेशंस हैं उनको 50 साल पूरे हो चुके हैं इनके डिप्लोमेटिक रिलेशंस को, तो इसके बेसिस पर इन्होंने एक नया लोगो भी लॉन्च किया था और यहाँ पर इसका सेलिब्रेशन किया। फिर इन्होंने बताया पिछले पाँच सा-, पचास सालों के अंदर बात करें, पिछले पाँच डिकेड्स की अगर हम लोग बात करें तो चाइना एक इंपॉर्टेंट पार्टनर रहा है मालदीव्स की डेवलपमेंट के लिए, सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए। चाइना ने बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है, चाहे वो सोशली हो, हाउसिंग कैपेसिटी, बिल्डिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, बहुत सारा पैसा लगाया है, इन्वेस्टमेंट हर तरीके से किया गया है। टूरिज्म के अंदर भी चाइना का एक महत्वपूर्ण रोल रहा है मालदीव्स के अंदर, ठीक है। उसके बाद बोला गया जो मालदीव्स और चाइना के रिलेशंस हैं ये और ज़्यादा हाइट पर जाने वाले हैं आने वाले टाइम पर, ऐसा भी यहाँ पर बताया गया, ठीक है। अब ये चीज़ें देखने को मिली। साथ ही साथ इन्होंने आपस में जब डिस्कशन करते करते वीज़ा के ऊपर छूट दी है, वीज़ा एग्रीमेंट के ऊपर छूट दी है। इसमें क्या होगा, जो मालदीवियंस हैं वो चाइना को विजिट कर सकते हैं तीस दिन के, मतलब वीज़ा फ्री, मतलब बिना वीज़ा के ये लोग जा सकते हैं, वीज़ा फ्री ट्रैवलिंग यहाँ पर दी गई है मालदीवियंस को, ठीक है। तो उसके बाद ये देख पाओगे तो वो लोग आगे जाएंगे, जब पेंडेमिक का सिचुएशन थोड़ा सुधरेगा तो मालदीवियंस यहाँ पर डेफिनेटली जाएंगे, ऐसा भी बताया गया। उसके बाद दोनों सरकार ने अग्रीमेंट किया है इकोनॉमिकल टेक्निकल कोऑपरेशन को लेकर, इकोनॉमी के बीच में टेक्निकल कोऑपरेशन भी यहाँ पर दोनों कंट्रीज मिलकर करेंगी, ऐसा देखने को मिलेगा। प्लस दोनों सरकारों ने लेटर ऑफ एक्सचेंज को यहाँ पर साइन किया है। उसके बाद फ्रेंडशिप को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए यहाँ पर पूरी तरह से फोकस किया है। तो आपस में आप कह सकते हो, अगर हम बात करें चाइना का एक बहुत बड़ा रोल मालदीव्स के अंदर इसलिए भी देखने को मिलेगा क्योंकि चाइना ने लगभग 1.4 किलोमीटर का एक ब्रिज बनाया है जो कि मालदीव के अंदर माले आइलैंड को कनेक्ट करता है हुलहुल मालिक से, ठीक है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो तो चाइना ने ये काम कर रखा है, एक ब्रिज बना कर दिया हुआ है और काफ़ी सारा पैसा यहाँ पर लगाया है। तो आप कह सकते हो कि इससे भी मालदीव्स के अंदर एक काफ़ी बड़ा इन्फ्लुएंस बैठा हुआ है चाइना का।
ये क्लियर हुआ। अब बात करें इंडिया की, तो इन सब चीज़ों को देखकर देखो एक कंसर्न इंडिया के पास भी आता है। कंसर्न क्या चिंता वाली बात होती है कि जो चाइना है वो हमारी नेबरिंग कंट्रीज़ के आसपास यहाँ पर इस प्रकार से इन्वेस्टमेंट कर रहा है, अपना रोल बढ़ा रहा है। क्योंकि मालदीव्स कहाँ पर लोकेटेड है, जब आप लोग यहाँ पर देख पाओगे इंडिया का मैप नीचे से आप देख पाओगे, इधर श्रीलंका नजर आएगा, थोड़ा सा और नीचे जाओगे ना तो यहाँ पर आपको मालदीव्स नजर आएगा इंडियन ओशन के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो सारा इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है, तो इससे कंसर्न तो इंडिया को ही है ना, क्योंकि यहाँ पर एक नेबरिंग कंट्री यहाँ पर देखने को मिलेगा मालदीव्स, और मालदीव्स और इंडिया के रिलेशंस अपने आप में काफ़ी अच्छे भी रहते हैं, है ना। अगर हम लोग बात करें, हम लोग भी पूरी तरह से फोकस कर रहे हैं। 2018 से हम लोगों ने भी यहाँ पर फोकस किया है, हम लोगों ने काफ़ी सारा पैसा अनाउंस किया है वहाँ पर डेवलपमेंट करने के लिए, पूरे आइलैंड नेशन को डेवलप करने के लिए। हालांकि हम लोगों ने बोला न्यू दिल्ली यहाँ पर कमिट हो चुका था 1.4 बिलियन डॉलर्स का डेवलपमेंट करने के लिए। इतना हम लोग अमाउंट लगाएंगे इस पूरे आइलैंड के डेवलपमेंट के ऊपर, जबकि इस आइलैंड के अंदर जो आबादी है 5.5 लाख के आसपास आप देख पाओगे। क्लियर हुआ। तो यहाँ पर इंडिया भी आज के टाइम पर पूरी तरह से इसके ऊपर फोकस रख रहा है, ये आपको ध्यान रखना है। इससे कंसर्न क्या पैदा होता है, देखो कंसर्न ये पैदा होता है अगर चाइना अपना जो भी पूरी तरह से अगर इन्वेस्टमेंट ऐसे बढ़ाता रहेगा हमारे कंट्री के आसपास की नेबरिंग कंट्रीज़ के अंदर, तो इससे कंसर्न ये आता है कि चाइना कहीं ना कहीं क्या कर रहा है, यहाँ पर एक स्ट्रिंग स्ट्रिंग ऑफ पर्ल को बुन रहा है। स्ट्रिंग ऑफ पर्ल मैंने आपको काफ़ी बार समझा रखा है। देखो पहली बात तो चाइना ने पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट किया, उसके बाद मालदीव्स के अंदर आप इन्वेस्टमेंट देख पाओगे तो इस प्रकार से एक यहाँ से भी कंट्रोल हो चुका है। श्रीलंका के अंदर हम्बनटोटा पोर्ट कंट्रोल पा लिया है इसके ऊपर भी, उसके बाद बांग्लादेश के अंदर पोर्ट्स के ऊपर डेवलपमेंट कर रखा है, म्यांमार में डेवलपमेंट कर रखा है। तो इस प्रकार से एक मोतियों की माला बुंदी है, चारों तरफ से इंडिया को घेर रखा है एक तरीके से चाइना ने, और यही इनकी स्ट्रैटेजी है। क्लियर हुआ, इसको हम लोग स्ट्रिंग ऑफ पर्ल बोलते हैं। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले यार वीडियो को लाइक कर देना, फटाफट लाइक लाइक करके सपोर्ट दिखा सकते हो, आपने वीडियो अभी तक लाइक नहीं करी है, ठीक है, लाइक ज़रूर कर देना। आगे बढ़ते हैं और आने वाला है सबसे इंपॉर्टेंट पेपर पर। देखो संडे का जो पेपर होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्यों? साइंस एंड टेक्नोलॉजी की वजह से। तो साइंस एंड टेक के आर्टिकल्स डिस्कस करेंगे। अभी थोड़ा सा यहाँ पर इसको वापस से आन दो, अभी ब्लर हो रहा है थोड़ा सा वीडियो, हो गया सही। तो अगर हम लोग बात करें तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हमारे संडे के पेपर का। अगर आपने ये नहीं पढ़ा तो संडे का न्यूज़पेपर बेकार है, उसको छोड़ दो, ठीक है, उसको फिर क्यों पढ़ना। और मैं देखता हूँ बहुत सारे वीडियोस अपलोड होते हैं, वहाँ पर साइंस एंड टेक्नोलॉजी को कवर नहीं किया जाता। हालांकि पहले मैं भी नहीं कवर करता था साइंस एंड टेक के आर्टिकल्स, मतलब बहुत पहले करता था, लेकिन बीच मैंने करने छोड़ दिए थे, ठीक है। मैं यहाँ पर दे देता था आप लोगों को, लेकिन फिर उसके बाद यार इतना ज़्यादा इसका रोल रहा है, क्योंकि आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स देखोगे, जैसे कि पिछले साल का प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन देखोगे, वहाँ पर साइंस एंड टेक का पोर्शन लगातार बढ़ता जा रहा है, उसका वेटेज बढ़ रहा है, और ज़्यादातर आर्टिकल संडे के न्यूज़पेपर वाले से ही पूछे गए। मैं आपको कभी उसका वीडियो बनाकर दिखाऊंगा, ठीक है, कि किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और कितने कितने पुराने आर्टिकल The Hindu से निकाले गए। तो साइंस एंड टेक का पोर्शन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आपको बिल्कुल भी इसको स्किप नहीं करना है। जैसा कि आप लोगों को मालूम है, आपने कहीं पर भी सुना होगा, किसी का भी इंटरव्यू सुना होगा, क्या साइंस एंड टेक का पोर्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये आपको कवर करना होता है। तो यहाँ पर आज दो तीन आर्टिकल है। पहले तो कोविड नाइन्टीन को लेकर चर्चा की जाइए, तो यहाँ पर आप इसको स्किप कर सकते हो। उसके बाद एक आर्टिकल ये देखने को मिलेगा, सीखेंगे हम लोग सुपरनोवा क्या होता है। आपको बहुत अच्छे से समझाने की यहाँ पर कोशिश करूँगा सुपरनोवा क्या होता है। एक बड़ा सा स्टार जब टूट जाता है तो सुपरनोवा बनता है।
ये मतलब सुपरनोवा की सिचुएशन क्रिएट होती है। उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट रिसर्च निकल कर आई है, वो ये वाली है। एन सी बी एस यहाँ पर रिसर्च है जो ज़ेबरा फिश है, इसके बारे में बताते हैं। ज़ेबरा फिश की स्टडी ने हम लोग को बताया है कि किस प्रकार से जो ये ब्रेन है वो अपने बीच में कनेक्शंस बनाता है। ठीक है, ब्रेन के अंदर साइनेप्स क्या होते हैं, न्यूरॉन्स के बीच में साइनेप्स डेवलप होते हैं, इलेक्ट्रिकल साइनेप्स और केमिकल साइनेप्स क्या होते हैं, दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है, दो प्रकार के साइनेप्स होते हैं, इनके अंदर कैसे कैसे चेंजेस होते हैं, पुरकिंजी न्यूरॉन्स क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं स्टडीज़ के थ्रू। तो किस प्रकार से ब्रेन के अंदर जो कनेक्शन है वो बनते हैं वो यहाँ पर स्टडी ने बताया है। तो यहाँ पर इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। एक इंपॉर्टेंट और अच्छा आर्टिकल है, क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है। उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा, ज़्यादा खास तो नहीं है लेकिन मैं फिर भी इसके बारे में बताऊंगा आपको। माइक्रोब्स के बारे में चर्चा की गई है। जो ये माइक्रोब्स हैं वो ऑक्सीजन को प्रोड्यूस कर सकते हैं even in the darker state. अंधेरे में भी यहाँ पर ऑक्सीजन को प्रोड्यूस किया जा सकता है, तो इसको डिस्कस करेंगे आखिरकार ये क्या प्रोसेस यहाँ पर बताते हैं। उसके बाद अगेन ओमिक्रॉन के बारे में चर्चा की गई है, तो यहाँ पर इसको स्किप कर देना। अब हम लोग बात करते हैं पहले अपने आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पर जो एन सी बी एस है, एन सी बी एस यहाँ पर क्या है, तो इसका नाम है national centre of biological science, ये बेंगलुरु के अंदर है। इन्होंने यहाँ पर दिखाया कि जो ज़ेबरा फिश है, ज़ेबरा फिश कुछ इस प्रकार से नज़र आती है, ब्लैक और वाइट कलर जैसे ज़ेबरा का कलर देखने को मिलता है उस प्रकार से फिश देखने को मिलती है। एक ट्रांसपेरेंट फिश भी यहाँ पर इसको बोलते हैं। ठीक है, अब इस फिश ने रिवील किया है कि किस प्रकार से जो हमारा ब्रेन है, जो हमारा दिमाग है, वो अपने कनेक्शंस को बनाता है, किस प्रकार से जो हमारी नर्व्स हैं, ठीक है, ब्रेन के अंदर जो कि आपको पूरी तरह से कनेक्शंस प्रोवाइड करवा रही हैं, न्यूरोट्रांसमीटर काम कर रही हैं, वो यहाँ पर किस प्रकार से आप कह सकते हो कि साइनेप्स कहलाती हैं, साइनेप्स कब बनता है, साइनेप्स क्या होता है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहली बात। तो सबसे पहले इन्होंने क्या बोला, देखो जो न्यूरॉन्स या फिर नर्व सेल्स होते हैं ब्रेन के अंदर, ये कनेक्ट किए जाते हैं एक जंक्शन के थ्रू। मतलब जो न्यूरॉन्स होते हैं, मान लो यहाँ पर न्यूरॉन्स हो गया, ये मान लो न्यूरॉन का स्ट्रक्चर हो गया, जैसे आप लोग यहाँ पर न्यूरॉन बताते हो ना, तो क-, तो उस प्रकार से यहाँ पर ये स्ट्रक्चर अगर देखने को मिलेगा, तो इनके जो सेल्स हैं बेसिकली यहाँ पर जो न्यूरॉन्स हैं, इसके बीच में कनेक्शन कैसे बनाएं, इनके बीच में कनेक्शन बनाएं एक जंक्शन के माध्यम से, और उस जंक्शन को हम लोग बोलते हैं साइनेप्सिस। ठीक है, अब साइनेप्सिस क्या होता है मैं आप लोग को थोड़ा सा पिक्चर के थ्रू समझाता हूँ, क्योंकि साइंस के अंदर ये है कि अगर हम लोग पिक्चर समझते हैं पिक्चर से तो ज़्यादा अच्छी तरीके से चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। तो यहाँ पर आपको ये न्यूरॉन देखने को मिलेगा। ठीक है, अब न्यूरॉन के बीच में आप देख पाओगे इस प्रकार से ये न्यूरॉन्स देखने को मिल जाएंगे, सेल्स देखने को मिल जाएंगे, है ना। अब इनके बीच में जो ये कैसे जुड़े पड़े हैं, ठीक है, ये जुड़े पड़े कैसे हैं, ये जुड़े इसलिए हैं क्योंकि बीच में साइनेप्स देखने को मिलता है। यहाँ पर इसको मैं जूम कर देता हूँ, ये जो कनेक्शन है आपका ये साइनेप्स कहलाता है। ठीक है, ये आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ, दो न्यूरॉन्स के बीच में ये कनेक्शन साइनेप्स का कहलाता है। क्लियर हुआ? अब ये क्या बोलते हैं आर्टिकल के अंदर, अब यहाँ पर ये बोलते हैं जो ये साइनेप्स है बेसिकली ये भी दो प्रकार के होते हैं। ठीक है, दो टाइप के साइनेप्स होते हैं, एक होता है केमिकल और दूसरा होता है इलेक्ट्रिकल साइनेप्स। जो केमिकल साइनेप्स होता है ये यहाँ पर न्यूरॉन्स के बीच में, दो न्यूरॉन्स के बीच में एक स्पेस है, हल्का सा दो बीस नैनोमीटर के आसपास का स्पेस है यहाँ पर यह बताया गया। मतलब कि मैं आपको थोड़ा सा एक बार और पिक्चर के थ्रू समझाता हूँ। यहाँ पर आप लोग जब इस पिक्चर को देखोगे तो यहाँ पर मान लो एक न्यूरॉन है, ये पूरा ये न्यूरॉन है पूरा, इसके अंदर मैंने आपको बताया एक केमिकल साइनेप्स होता है और एक इलेक्ट्रिकल साइनेप्स होता है। केमिकल साइनेप्स की बात करें तो बीच में आपको थोड़ा सा गैप नज़र आ रहा होगा। ठीक है, अब यहाँ पर जो ये आप देख पा रहे होंगे छोटे छोटे सब न्यूरो हैं जो ट्रांसमिट होते हैं, तो ये केमिकल साइनेप्स कहलाता है। लेकिन इलेक्ट्रिकल साइनेप्स के अंदर कोई न्यूरोट्रांसमीटर होता नहीं है। यहाँ पर गैप जंक्शन चैनल आपको इस प्रकार से थोड़ा सा जॉइंट देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर इलेक्ट्रिकल साइनेप्स के अंदर आपको थोड़ा सा डायरेक्टली जॉइंट वाला सिस्टम देखने को मिल जाता है। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर दो प्रकार के साइनेप्स होते हैं, क्लियर हो चुके हैं, मैंने आपको बता दिया। साइनेप्स बेसिकली क्या है, तो साइनेप्स यहाँ पर हमारे सर्किट का पार्ट है जो कि हमारे सेंसरी ऑर्गन्स को डायरेक्टली कनेक्ट करता है। जैसे आपको पता चल रहा है शरीर में पेन हो रहा है या फिर आपको कोई टच कर रहा है, ठीक है, आपके नर्व्स जो है पूरी तरह से कनेक्टेड हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। साइनेप्स क्या करता है, साइनेप्स आपके न्यूरॉन्स जो हैं उनको कनेक्ट करता है ब्रेन के अंदर, और न्यूरॉन से न्यूरॉन को कनेक्ट करता है। और आप कह सकते हो जो ये न्यूरॉन्स हैं, ब्रेन के न्यूरॉन्स, वो आपके पूरी बॉडी से कनेक्ट होते हैं। तो अभी तो यहाँ पर आप देख पाते हो कहीं पर भी आ, मतलब कि कहीं पर भी कुछ भी बॉडी के अंदर होता है तो आपको एकदम डायरेक्टली इन्फॉर्मेशन मिल जाती है आपके ब्रेन के अंदर। तो साइनेप्स या न्यूरॉन्स का एक बहुत बड़ा रोल होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ये ध्यान हुआ। अभी साइनेप्स कैसे होता है, दो प्रकार के होते हैं, केमिकल और इलेक्ट्रिकल, ये भी आप लोगों को पता चल चुका है। अब यहाँ पर आर्टिकल के अंदर साइंटिस्ट क्या बोलते हैं, इन्होंने बताया दो प्रकार के साइनेप्स हैं, एक हो गया केमिकल जिसके बीच में थोड़ा सा गैप होता है 20 नैनोमीटर के आसपास का, दूसरा जो इलेक्ट्रिकल साइनेप्स होता है, कहाँ गया वो, ऊपर है। दूसरा जो इलेक्ट्रिकल साइनेप्स होता है, यहाँ पर भी आप कह सकते हो दो न्यूरॉन्स के बीच में एक फिजिकल कनेक्शन होता है। जैसे मैंने आपको बताया ना, थोड़ा सा कनेक्शन देखने को मिल रहा था, तो इलेक्ट्रिकल साइनेप्स के अंदर यहाँ पर एक फिजिकल कनेक्शन होता है, ठीक है, इसके बारे में ध्यान रखना है। तो यहाँ पर एक तरीके से पूरा तार होता है, एक प्रकार से पूरा तार देखने को मिलेगा। जो इलेक्ट्रिकल साइनेप्स होता है इसके अंदर जो कम्युनिकेशन होता है वो बहुत ज़्यादा तेज़ होता है, लेकिन कम्युनिकेशन तेज़ तो होता है लेकिन इलेक्ट्रिकल साइनेप्स बहुत कम मात्रा में पाए जाते हैं। ज़्यादातर केमिकल साइनेप्स ही होते हैं, इलेक्ट्रिकल साइनेप्स बहुत कम मात्रा में पाए जाते हैं, तो ध्यान रखना। अब बात करते हैं न्यूरॉन हैंडशेक के बारे में, मतलब कि ये इलेक्ट्रिकल साइनेप्स के बारे में बताता है। देखो ये यहाँ पर दिखाया गया कि इलेक्ट्रिकल साइनेप्स बनते हैं केमिकल साइनेप्स से पहले, ठीक है, केमिकल साइनेप्स से पहले इलेक्ट्रिकल साइनेप्स बनते हैं, ऐसा यहाँ पे बताया गया। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है रिसर्चर्स ने यह बताया कि मान लो जो लीचिस हैं, लीचेस यहाँ पर क्या होते हैं, ये आप लोग एक बार सर्च कर लेना यार, मुझे हिंदी में इसका नाम नहीं याद आ रहा है, हिंदी में क्या बोलते हैं लीच ही, वैसे आप एक बार सर्च कर लेना यार, है ना, तो है ना लीच है वैसे ये। अब लीचेस के अंदर क्या देखने को मिला, एक प्रकार से आप एनिमल करके इमेजिन कर लो यार, ठीक है, वैसे इसको सर्च कर लेना, मुझे पता नहीं यार, मुझे याद था हिंदी में पता नहीं क्या बोलते हैं, अभी याद नहीं आ रहा है। तो फिलहाल अगर हम बात करें जो लीचिस है, इनके अंदर जब रिसर्चर्स करी रिसर्च करी गई तो उन्होंने ये बताया कि इनमें से अगर हम लोग इलेक्ट्रिकल साइनेप्स को रिमूव कर दें तो केमिकल साइनेप्स भी नहीं बनेगा। तो यही चीज़ें यहाँ पर पता ही लगाई जा रही हैं कि ब्रेन के अंदर कनेक्शन किस प्रकार से चल रहा है। साइनेप्स आपको क्लियर हुआ, साइनेप्स का एक बहुत बड़ा रोल है। न्यूरॉन के बीच में जो कनेक्टिविटी है वो बीच में साइनेप्स से ही के साइनेप्स के थ्रू कनेक्टिविटी बन रही है और न्यूरॉन से न्यूरॉन कनेक्ट हो रहा है साइनेप्स के माध्यम से, और न्यूरॉन आपके पूरे रेस्ट ऑफ द बॉडी से कनेक्ट है। तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा रोल है साइनेप्स का। साइनेप्स नहीं होगा तो आपके बॉडी का कंट्रोल ही बेकार हो जाएगा यहाँ पर। तो अगर हम लोग बात करें तो जो साइनेप्स है बेसिकली यहाँ पर आप देख पाओगे इलेक्ट्रिकल साइनेप्स बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है। इलेक्ट्रिकल साइनेप्स पहले बनता है केमिकल साइनेप्स से, ये आप देख पाओगे। फिर उसके बाद ये बताते हैं क्या कि अगर हम लोग बॉडी के अंदर से इलेक्ट्रिकल साइनेप्स को रिमूव कर दें, इसको हटा दें, तो आपके बॉडी में केमिकल साइनेप्स भी नहीं बनेगा। ये पहली रिसर्च तो इन्होंने बताया, ठीक है। फिर उसके बाद ये क्या बोलता है, ये जो मैकेनिज्म है ना पूरा जानने का, ये यहाँ पे बताया गया। देखो अभी हमारे पास सिर्फ और सिर्फ लीचेस के बारे में पता चला है, बाकी जो वर्टिब्रेट्स वाले एनिमल्स हैं उनके बारे में हमें कोई ऐसी जानकारी मिलेगी नहीं, ठीक है। ऐसे, ऐसी जानकारी आप कह सकते हो कि अभी ऐसे जानवर के थ्रू मिली है जिनकी एक रीढ़ की हड्डी नहीं होती है, ठीक है। अब जिनके पास रीढ़ की हड्डी होती है बड़े जानवर से, उनके बारे में अभी यहाँ पर हमारे पास कोई प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं है, ऐसा भी साइंटिस्ट बोलते हैं। अब साइंटिस्ट इसको और डिटेल में समझने के लिए एक और एक्सपेरिमेंट करते हैं। एक्सपेरिमेंट क्या करते हैं, जो रिसर्चर्स होते हैं ज़ेबरा फिश को लेते हैं, जो कि आप लोगों को बराबर में नजर आ रही होगी। ज़ेबरा फिश को एज अ मॉडल लिया जाता है। ज़ेबरा फिश ट्रांसपेरेंट होती है, जैसे मैंने आपको बताया, ट्रांसपेरेंट सा इसका शरीर देखने को मिलता है। तो यहाँ पर इसके न्यूरॉन डेवलपमेंट को देखने के लिए, इसके ब्रेन के अंदर किस प्रकार से न्यूरॉन्स बन रहे हैं, इसके डेवलपमेंट को देखने के लिए क्या करते हैं हम लोग, यहाँ पर आप कह सकते हो कि इसके ब्रेन के अंदर डे टू डे ऑब्जर्वेशन करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक, एक कलर को इंजेक्ट करते हैं। कलर को इंजेक्ट कर देंगे तो इससे क्या होगा, यहाँ पर चीज़ें बिल्कुल साफ साफ नजर आएंगी, क्योंकि ट्रांसपेरेंट है तो कलर को इंजेक्ट करेंगे तो यहाँ पर चीज़ें साफ साफ दिखेंगी। साफ साफ जब ये यहाँ पर दिखेंगी हम लोगों को, तो उसके बेसिस पर क्या हो सकता है, हम लोग पता लगा सकते हैं कि किस प्रकार से ब्रेन के अंदर जो न्यूरॉन्स हैं वो डेवलप हो रहे हैं। न्यूरॉन्स क्या होते हैं मैंने आपको अभी तुरंत ही बताया है, ठीक है। अब जब रिसर्च करी गई तो यहाँ पर ग्रुप ने ऑब्जर्व किया पुरकिंजी न्यूरॉन्स के ऊपर इफेक्ट पड़ा है, ठीक है। एक, एक न्यूरॉन होती है पुरकिंजी न्यूरॉन। अब ये पुरकिंजी न्यूरॉन क्या होता है, तो ये वाले जो न्यूरॉन्स हैं ये वर्टिब्रेट एनिमल्स के अंदर देखने को मिलते हैं। ये कहाँ पे लोकेटेड होते हैं, ब्रेन का जो एक तरीके से सेरेब्रल कॉर्टेक्स है यहाँ पर लोकेटेड होता है। मतलब कि अगर मैं बात करूँ तो ब्रेन ये वाला पार्ट देखने को मिलेगा, ब्रेन के अंदर आपको ऊपर सेरेब्रम देखने को मिलेगा, नीचे सेरेबेलम देखने को मिलेगा, ठीक है। जो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे एरिया आपको नजर आ रहा होगा, सेरेबेलर कॉर्टेक्स होता है हमारे ब्रेन का, वहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा, ठीक है। एग्जैक्टली आप देख पाओगे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है जो ये हमारे आ, कौन से पुरकिंजी जो सेल्स होते हैं, पुरकिंजी न्यूरॉन्स होते हैं, वो आपको हमारे उस वाले हिस्से के अंदर देखने को मिलेंगे। इनका मेन काम होता है न्यूरोट्रांसमीटर को लेकर, तो अभी इनका मेन काम क्या होता है मैं आपको बताऊंगा। तो हमने ऑब्जर्व किया पुरकिंजी न्यूरॉन्स को लेकर, जब हमने यहाँ पर एक मछली के ऊपर पूरी टेस्टिंग करी तो हमने ऑब्जर्व किया कि ज़ेबरा फिश के अंदर जो बेसिकली यहाँ पर सेरेबेलम है, सेरेबेलम मैंने आपको बताया ना, सेरेबेलम कहाँ पर है, ये आपको हिस्सा नीचे वाला देखने को मिलेगा, ये सेरेबेलम आपको देखने को मिलेगा, ऊपर सेरेब्रम नजर आता है, ठीक है। ब्रेन का पीछे का छोटा सा हिस्सा है ये सेरेबेलम है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। अब इन्होंने क्या बताया, इन्होंने यहाँ पर बताया जो सेरेबेलम है ज़ेबरा फिश का, इसके अंदर क्या हुआ, एंजाइम के अंदर एक एंजाइम होता है सी ए एम के टू, इसके अंदर काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिले, इस एंजाइम के अंदर काफ़ी सारे बदलाव देखने को मिले हैं। मतलब कि तो ब्रेन के अंदर ये देखने को मिला जो सी ए एम के टू है, सी ए एम के टू के अंदर काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिले हैं, ठीक है। इनका जो लेवल है वो मतलब एक तरीके से उसके अंदर बदलाव देखने को मिला। सी एम के टू क्या है, यहाँ पर ये एक एंजाइम आपको देखने को मिलता है, तो आपको इसके बारे में ज़रूर ध्यान रखना है। सी एम के टू का मेन काम होता है न्यूरोट्रांसमीटर के अंदर। न्यूरोट्रांसमीटर जो न्यूरोट्रांसमीटर होता है वो आप देख पाओगे न्यूरॉन के अंदर ये ट्रांसमिट करने का एक सबसे बड़ा मेन रोल इसका देखने को मिलता है। देन उसके बाद मतलब कि आपके बॉडी का जो कंट्रोल है वो संभाल के रखेगा, ठीक है। तो होता क्या है यहाँ पर, आप कह सकते हो कि चलो इसके अंदर चेंजेस देखने को मिले। यहाँ पर बताया गया जो सी एम के टू के लेवल्स हैं ये बढ़ गए, ये इंक्रीज हो गए, ठीक है। ये बढ़ते हुए नजर आए कहाँ पर, पुरंजी की न्यूरॉन्स के अंदर, और कहाँ पर हो रहा है, ब्रेन के पीछे वाले हिस्से में, सेरेब्रल, सेरेब्लम के अंदर मैंने आपको बताया। और जो न्यूरॉन्स और सेरेब्लम है ये अपने आप में क्या करते हैं, देखो आपको ध्यान रखना है, जो न्यूरॉन्स और सेरेब्लम है, ठीक है, ये अपने आप में क्या करते हैं, जो कोऑर्डिनेशन करते हैं मूवमेंट के लिए। जो आप चलते हो, ठीक है, आपके जो मूवमेंट्स हो रहा है उसके बीच में कोऑर्डिनेशन होना चाहिए इन दोनों के बीच में, न्यूरॉन्स और सेरेब्लम के बीच में। एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल क्या है कि मान लो यहाँ पर कोई व्यक्ति अगर अल्कोहल पी रहा है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, तो अल्कोहल की वजह से क्या होता है, उसके जो ये सेल्स होते हैं, खासकर यहाँ पर क्या हुआ, न्यूरॉन सेल्स जो हो गए ये डैमेज हो जाते हैं। अब न्यूरल सेल्स जब डैमेज हो जाते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, इससे एक कोऑर्डिनेशन बन नहीं पाता, इसकी वजह से उसके जो प्रॉपर मूवमेंट होते नहीं है, ठीक है, ये आपको समझना होगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ब्रेन के अंदर ये मूवमेंट देखने को मिलता है कि इसकी वजह से न्यूरॉन्स और सेरेब्लम की वजह से ये यहाँ पे बताया गया, इन दोनों की वजह से मूवमेंट के अंदर एक कोऑर्डिनेशन बनता है। क्लियर हुआ, ये यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो लास्ट में यहाँ पर यही बताते हैं कि अगर हम लोग देखें कि यहाँ पर अगर गैप जंक्शन नहीं होगा सेल्स के बीच में, मैंने आपको बताया सेल्स के बीच में क्या है, न्यूरॉन सेल्स के बीच में एक गैप जंक्शन होता है, ठीक है, जिसकी वजह से आप कह सकते हो एक चैनल बनाता है ये गैप जंक्शन, मतलब एक चैनल बनाता है सेल्स के बीच में, उन दोनों को फॉर्म करता है। आपने अभी मैंने आपको थोड़ी देर पिक्चर में भी दिखाया था थोड़ी देर पहले। अगर यहाँ पर गैप जंक्शन नहीं होगा तो इससे क्या होगा, जो सी एम के टू लेवल्स हैं ये इंक्रीज होंगे, और यहाँ पर आप कह सकते हो कहीं ना कहीं जो डेंड्राइट आर्बर होते हैं इसको बनने से रोकेंगे। डेंड्राइट आर्बर क्या होता है, देखो स्ट्रक्चर, इसका डेंड्राइट इसको क्यों बोला गया, क्योंकि इसका ब्रांच जैसा स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, जो उसका एंड होता है, जो इस न्यूरॉन्स के एंड होते हैं वो एक तरीके से टहनी की तरह होते हैं, इस वजह से इसको डेंड्राइट बोला गया है, ठीक है। तो ये डेंड्राइट आर्बर क्या होता है, बेसिकली यहाँ पर खुद अपना एक में ब्रांचिंग स्ट्रक्चर है। ये क्या करता है, जो न्यूरॉन्स हैं, ठीक है, आप कह सकते हो कि जो हमारी सेल बॉडी है उनके बीच में सिग्नल्स को कनेक्ट करता है, ठीक है, सिग्नल्स भेजता है यहाँ पर थाउजेंड्स ऑफ न्यूरॉन्स से, और उसके बाद यहाँ पर क्या होता है कि और फिर उन सिग्नल्स को सेल बॉडी तक पहुंचाता है। तो इसका भी एक महत्वपूर्ण रोल रहता है। यहाँ पे बताया कि अगर यहाँ पर जो सी एम के टू लेवल्स हैं इनको अगर इंक्रीज़ किया जाएगा तो इससे क्या हो सकता है, हम लोग जो डेंड्राइट हार्बर हैं वो एक तरीके से बनने से रुकेगा और साथ ही साथ जो केमिकल साइनेप्स है वो नहीं बनेगा, ठीक है। तो रिसर्चर्स यहाँ पर यही बताते हैं कि किस प्रकार से ब्रेन के अंदर कनेक्शंस बन रहे हैं। अगर चीज़ों के अंदर थोड़ी सी छेड़छाड़ करते हैं, किसी चीज़ को कम करते हैं हम लोग, तो उससे यहाँ पर कनेक्शंस बनेंगे या नहीं बनेंगे वो बताया गया कि जैसे कि हम लोगों ने सी एम के टू लेवल को कम कर दिया तो इससे यहाँ पर क्या हुआ, इससे यहाँ पर क्या हुआ, केमिकल साइनेप्स नहीं बनेगा। और ये जो साइनेप्स है ये दोनों ही बनना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों को मालूम चल गया केमिकल साइनेप्स क्या होता है, इलेक्ट्रिकल साइनेप्स क्या होता है, दोनों के बीच में क्या कनेक्शन है। आई होप आपको ये क्लियर कर चुके हो। तो पुरकिंजी न्यूरॉन्स के अंदर क्या होता है, अगर हम लोग क्या करें, यहाँ पर मैंने आपको बता दिया कि इस न्यूरॉन्स के अंदर एक्जैक्टली क्या देखने को मिलेगा, चेंजेस क्या होते हैं, जो सी एम के टू लेवल्स होते हैं ये हमारे इंक्रीज हो जाते हैं न्यूरॉन्स के अंदर, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किस चीज़ के लिए, मैंने आपको बताया कि न्यूरॉन्स और जो सेरेबेलम है, ये दोनों मिलकर आपके मूवमेंट को कंट्रोल करते हैं, वो यहाँ पे बताया गया। तो रिसर्चर्स ने यहाँ पर ये चीज़ें एनालाइज करी हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आ चुका होगा एग्जैक्टली यहाँ पर क्या बताया गया। उसके बाद अगले आर्टिकल में क्या चर्चा की गई है, अगला आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा। यहाँ पर बताया गया death of a giant star, मतलब जो एस्ट्रोनॉमर्स हैं उन्होंने यहाँ पर चीज़ों को देखा है और यहाँ पे बोला कि जो रेड सुपर जाइंट स्टार था, जाइंट मतलब सबसे बड़ा, रेड कलर का एक आपको काफ़ी बड़ा सा स्टार देखने को मिलेगा, ठीक है। हुआ क्या, एस्ट्रोनॉमर्स ने उसकी इमेज देखी और वो एक तरीके से एक्सप्लोड हो गया है, ठीक है। एक्सप्लोड आप कह सकते हो, मतलब कि पहले तो काफ़ी लंबे समय से यहाँ पर वो चमक रहा था, लेकिन क्या हुआ, एक्सप्लोड होने के बाद ये क्या होगा, एक तरीके से वो यहाँ पर बन जाएगा सुपरनोवा। तो लगभग 130 दिन से यहाँ पर चमक ही रहा था। फिर उसके बाद क्या हुआ, ये आप उसके बाद यहाँ पर एक सुपरनोवा बन चुका। सुपरनोवा बनने का मतलब है स्टार का एक्सप्लोड हो जाना, बहुत तेज़ी से यहाँ पर एक्सप्लोड हो जाना, बहुत तेज़ी से लाइट जलती है, फिर उसके बाद यहाँ पर वो स्टार वो टूट टाट जाता है, ठीक है। इसके बारे में ध्यान रखना है। ये स्टार कहाँ पे लोकेटेड है, ये लोकेटेड है N G C five three seven three one galaxy के ऊपर, ठीक है। तो ये गैलेक्सी लगभग आप कह सकते हो कि अर्थ से लगभग one twenty, one twenty million light years away ये गैलेक्सी आपको देखने को मिलेगी। सुपरनोवा क्या होता है मैं आपको एक छोटे से और एग्जाम्पल से दिखाता हूँ, ठीक है, ताकि आप लोग चीज़ों को और अच्छे से समझ पाओ। एक यहाँ पर मैंने तरीके से एक एनिमेशन का इस्तेमाल किया था, यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा। सुपरनोवा हम इसको बोलते हैं। जैसे आपने देखा स्टार यह है, इस प्रकार से एक ही बार में एक्सप्लोड हो जाएगा और इसकी जो एनर्जी वो बहुत ज़्यादा होती है, सन से भी ज़्यादा एनर्जी यहाँ पर निकलती हुई नजर आती है, ऐसे एक्सप्लोड हो जाता है ये, ये इसको हम लोग बोलते हैं सुपरनोवा। मतलब स्टार का एक्सप्लोड होना ये कहलाता है सुपरनोवा। तो सुपरनोवा अपने आप में एक मैसिव एक्सप्लोजन होता है किसी डाइंग स्टार का, मतलब सितारा जो है वो मर रहा है, यहाँ पे ख़त्म हो रहा है एक तरीके से आप कह सकते हो। जो ये इवेंट है ये अकर कब होता है ये मैंने आपको बताया, जब एक स्टार काफ़ी बड़ा हो जाता है, जब उसकी डेथ हो रही होती है, तो यहाँ पर वो स्टार के अंदर ये सुपरनोवा देखने को मिलता है। ये एक्सप्लोजन काफ़ी बहुत ज़्यादा मतलब ब्राइटफुल होता है, जैसे आपने देखा बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है इसके अंदर, बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, ठीक है। अब ये होता क्या है, टूटने के बाद जब ये एक्सप्लोड हो जाता है तो उसके बाद ये तो न्यूरॉन स्टार छोटे स्टार बन जाता है, या फिर ब्लैक होल के अंदर यहाँ पर आप देख पाओगे ये बन जाता है। तो आपको ध्यान रखना है, तो ब्लैक होल बन जाएगा या न्यूरॉन स्टार बन जाएगा, ये कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो ये सुपरनोवा क्या होता है, आई होप आप लोग इसको भी समझ चुके होंगे। तो ये इस आर्टिकल के अंदर मेंशन किया गया। नेक्स्ट वाले आर्टिकल के अंदर बहुत छोटी सी इन्फॉर्मेशन दी गई, कुछ खास नहीं है यहाँ पर। बोला गया जो माइक्रोब्स हैं वो ऑक्सीजन को प्रोड्यूस कर सकते हैं डार्क एरिया के अंदर। तो पहली बात तो आपको समझना होगा ये माइक्रोब्स होते क्या हैं। मैंने आपको एक छोटा सा पिक्चर यहाँ पर और सेंड कर रखा है, आप माइक्रोब्स के बारे में समझ सकते हो। न्यूरोट्रांसमीटर क्या होते हैं आप देख पाओगे, मैंने ये चीज़ें समझा रखी हैं, ठीक है। ये छोटी छोटी चीज़ें मैंने सारे पिक्चर्स के फॉर्म में यहाँ पे प्रोवाइड करवा दी हैं टेलीग्राम पर, जाकर इसको ज़रूर देख लेना। माइक्रोब्स की बात करें तो माइक्रोब्स यहाँ पर ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि बहुत छोटे होते हैं, इनको हम लोग माइक्रोस्कोप की मदद से देखते हैं, ठीक है। जैसे बैक्टीरिया, आर्कई और भी बहुत सारे यहाँ पे आपको चीज़ें देखने को मिलती हैं, सब हमारे माइक्रोब्स कहलाते हैं। तो अगर हम लोग बात करें माइक्रोब्स की, तो क्या ये ऑक्सीजन को प्रोड्यूस करते हैं? तो बिल्कुल ऐसा यहाँ पर देखने को मिला है। एक माइक्रोब का नाम लिया गया है, उस माइक्रोब का नाम क्या है ज़रूर इसके बारे में ध्यान रखना, क्वेश्चन बन सकता है। उस माइक्रोब का नाम है नाइट्रोसोपोमिलस मैरिटिमस, ठीक है, ये इसका नाम आपको देखने को मिलेगा।
अब रिसर्चर्स ने क्या बोला, रिसर्चर्स ने ये देखा जो ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म है ये अपनी ऑक्सीजन खुद बना रहा है और ऐसा यहाँ पर यूनिवर्सिटी ऑफ सदर्न डेनमार्क ने यहाँ पर उसके प्रेस ने रिलीज़ किया है। जो रिसर्चर्स ने इन्होंने यहाँ पर टेस्ट कंडक्ट किया लैब के अंदर और दिखाया कि जो ये पूरा का पूरा माइक्रोब है जिसका नाम मैंने आपको बताया एन मैरिटिमस, ठीक है, ये क्या कर रहा है, ये ऑक्सीजन का जो पानी के अंदर ऑक्सीजन प्रेजेंट है उस ऑक्सीजन का इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन कर क्या रहा है, उस ऑक्सीजन का इस्तेमाल करने के बाद उसके अंदर ऑक्सीजन लेवल बढ़ रहा है, मतलब पानी के अंदर देखने को मिला कि ऑक्सीजन लेवल इंक्रीज़ हो रहा है, ठीक है। अभी ऑक्सीजन लेवल कैसे इंक्रीज़ होगा, तो ये बताया गया कि ये यहाँ पर इसकी वजह से ये जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म ये ऑक्सीजन को प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है, तो इसके अंदर क्षमता है ऑक्सीजन प्रोड्यूस करने की even in a dark environment, यानी कि जो अंधेरा वाला एरिया है वहाँ पर भी ऑक्सीजन को प्रोड्यूस कर सकता है, मतलब सनलाइट के बिना भी ऑक्सीजन प्रोड्यूस कर सकता है। तो अपने आप में ये एक इंपॉर्टेंट बात है। हालांकि यहाँ पर ये हमारी अर्थ के ऑक्सीजन लेवल को इन्फ्लुएंस नहीं करेगी, मतलब अर्थ के ऊपर इसका कोई रोल ऐसा देखने को मिलेगा नहीं, लेकिन फिर भी यहाँ पर आप कह सकते हो अपने लिए, अपने जीने के लिए ये इतनी ऑक्सीजन प्रोड्यूस कर सकता है, तो अपने आप में ये एक इंपॉर्टेंट बात है। तो कौन सा ये आपको माइक्रोब देखने को मिलेगा, तो नाम जरूर ध्यान रखना, माइट्रोसोपेमिलस मैरिटिमस यहाँ पर इसका नाम नजर आएगा। उसके बाद संडे में यहाँ पर फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चंस आते हैं, यहाँ पर आपको बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नजर नहीं आएंगे। यहाँ पर वैक्सीन्स के बारे में चर्चा की गई है। लास्ट में ऑनलाइन बुलिंग के बारे में चर्चा की गई है। आपको मालूम होगा रिसेंटली एक काफ़ी ऐप चर्चा में था जिसका नाम बली बाई है। जो बली बाई ऐप है ये बहुत चर्चा में रहा। यहाँ पर क्या हुआ, जो मुस्लिम वुमेन्स है उनकी ऑक्शनिंग की गई, ठीक है, उनकी नीलामी की गई है, फेक ऑक्शनिंग की गई है, उनका जो डेटा है वहाँ से निकाला गया और सोशल मीडिया से, और बाकी सब डेटा इस प्लेटफॉर्म पर डाला गया। इस पूरे प्लेटफॉर्म को बनाया गया गिटहब के ऊपर, ठीक है, इस पूरे एप्लीकेशन को बनाया गया है। अभी बहुत सारे लोगों को अरेस्ट किया जा रहा है, ठीक है, इन चीज़ों के अंदर, क्योंकि बहुत सारे लोग यहाँ पर पाए गए हैं जो कि यहाँ पर अलग-अलग तरीके से यहाँ पर इस जो ये ऐप है इसको बना रखे थे, इस ऐप को कंडक्ट कर रहे थे। तो यहाँ पर क्या हुआ, अब उन लोगों को पकड़ा भी गया, उनके ऊपर केस जो है जारी चल, चल चुका है। लेकिन अगर यहाँ पर बात करें जो ये बली ऐप है, इसके अंदर एक चीज़ और बताई गई, क्या यहाँ पर वेमेन को बलि करना जो है ये ऑनलाइन अगर ऐसा काम करता है कि कोई भी, तो क्या ये पनिशेबल है? बिल्कुल पनिशेबल है। तो लीगल प्रोविजंस क्या क्या हैं उसके बारे में मेंशन किया गया। तो इस आर्टिकल का मैं आपको स्क्रीनशॉट दे दूंगा, ये आप लोग यहाँ पर खुद रीड कर सकते हो। फिलहाल तो यहाँ पर देखो क्या क्या है मैं आपको बता देता हूँ। देखो पुलिस ने यहाँ पर कौन कौन से सेक्शंस का इस्तेमाल किया है, section 153A, 153B, 295A, 354D, 500, 509, ये सारे सेक्शंस हैं इंडियन पिनल कोड के। और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट का सेक्शन 67 भी है। तो ये सारे सेक्शंस बेसिकली यहाँ पर क्या करते हैं, ये सारे सेक्शंस कहीं ना कहीं आप कह सकते हो जो ये ऑनलाइन बलिंग होती है विमेन की, तो इस चीज़ को रोका जा सकता है। तो आप कह सकते हो कि क्या हमारे पास लीगल प्रोविजंस हैं, बिल्कुल प्रोविजंस है, तो आप ये चीज़ें ज़रूर मेंशन कर सकते हो। तो अब यहाँ पर अलग अलग सेक्शंस के बारे में बताया गया। देखो एट लास्ट क्या है ना, जितने भी सेक्शंस हैं उनका सबका पर्पज़ एक ही है, ठीक है, सबका पर्पज़ एक ही का है, मतलब है कि सबका मतलब आप कह सकते हो कि एक ही रोल है, क्या करना, इन चीज़ों को रोकना, जो ये ऑनलाइन बलिंग हो रही है इसको रोकना, ये काम यहाँ पर इनका देखने को मिलेगा। प्लस जो भेदभाव हो रहा है रिलीजन के बेसिस पर या फिर हेट स्पीच हो रही है उनको रोकने का भी कहीं ना कहीं काम करते हैं। जैसे अगर आप देख पाओगे जो आईपीसी का सेक्शन 153 ए है, इसका मेन काम है जो भी आज के टाइम पर दुश्मनी को प्रमोट कर रहा है अलग अलग ग्रुप्स के बीच में, रिलीजन के बीच में, उसके ऊपर कार्रवाई करना। उसी प्रकार से जो सेक्शन 153 बी है, इसका भी मेन काम ऐसा ही है कि यहाँ पर कोई भी हमारे नेशंस के प्रति कोई यहाँ पर भेदभाव फैला रहा है तो उसके प्रति यहाँ पर उसको पनिशमेंट देना। उसी प्रकार से सेक्शन 295 ए के अंदर ये चीज़ें मेंशन देखने को मिलेंगी, पनिशमेंट्स प्रोवाइड करवाना। आ, किसके लिए, जो भी यहाँ पर एक तरीके से रिलीजियस फीलिंग्स को हर्ट कर रहा है या फिर रिलीजन के बेसिस पर आप कह सकते हो हेट स्पीच फैला रहा है या भेदभाव कर रहा है। उसी प्रकार से अलग अलग यहाँ पर सेक्शंस के बारे में मेंशन किया गया, तो आर्टिकल में भी इसमें भी आप कह सकते हो ऐसी कोई इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने को नहीं मिलेंगी, लेकिन इस आर्टिकल का स्क्रीनशॉट मैं आप लोगों को दे दूंगा, तो ज़रूर रखना है इसके बारे में। यहाँ पर क्या है कि जो सेक्शंस है इसके बारे में आप लोग ध्यान ज़रूर रख सकते हो। ये सारे सेक्शंस कहीं ना कहीं बात करते हैं एक्जैक्टली हेट स्पीच के बारे में, साइबर क्राइम के बारे में। तो यहाँ पर आर्टिकल में बताया गया कि हमारे पास लीगल प्रोविजंस हैं, बिल्कुल लीगल प्रोविजंस हैं। आईपीसी के अंदर बहुत सारे सेक्शंस मेंशनड हैं, आईपीसी के अंदर बहुत सारे सेक्शन मेंशन हैं जहाँ पर बताया गया है कि अगर कोई व्यक्ति ऐसा काम करता है तो उसके ऊपर केस दर्ज किया जा सकता है, पाँच लाख का केस, पाँच लाख रुपए का फाइन लग सकता है उसके ऊपर, उस फाइन को बढ़ाकर दस लाख रुपए का किया जा सकता है। अगर इस प्रकार से साइबर क्राइम देख पाओगे, जो साइबर क्राइम हो रहा है इसके रिगार्डिंग भी हमारे पास लॉ है। जो आईटी एक्ट है इसका सेक्शन 66 ई यहाँ पर क्या बोलता है, पनिशमेंट देगा किसी को भी अगर कोई भी यहाँ पर प्राइवेसी का वॉयलेशन करेगा, ठीक है, प्राइवेसी का हनन कर रहा है तो उसको भी यहाँ पर पनिशमेंट मिलेगा। तो इस प्रकार से और भी सेक्शंस देखने को मिलेंगे। कोई वीमेन को हैरेस कर रहा है, कोई वीमेन को पनिश कर रहा है तो उसके लिए सेक्शन 354 है, ठीक है, हैरेसमेंट के लिए। तो ये हैरेसमेंट किसी के प्रति हो सकता है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे अलग अलग हमारे पास रूल्स एंड रेगुलेशंस देखने को मिलेंगे। ऐसा नहीं है हमारे पास प्रोविजंस नहीं है, प्रोविजंस हैं, लेकिन करना क्या है, इसको इंप्लीमेंट अच्छे से करना है। इंप्लीमेंट करना ये एक बहुत मैटर, बहुत बड़ा मैटर करता है, तो ये आपको ध्यान रखना है इस आर्टिकल के अंदर, और ज़्यादा कुछ भी ऐसा देखने को मिलेगा नहीं। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में बताया गया है कजाकिस्तान के बारे में, जैसे मैंने आपको बताया था लास्ट में इसको डिस्कस करेंगे। तो कजाकिस्तान के अंदर एग्जैक्टली क्या चल रहा है, मैंने आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन कल भी शेयर करी थी। ये पिक्चर आप देख सकते हो, जब भी आपको कजाकिस्तान के बारे में पढ़ना हो इस पिक्चर को ज़रूर देख लेना। आज के टाइम पर प्रोटेस्ट चल रहा है क्योंकि वहाँ पर जो वहाँ की सरकार है, जो वहाँ के प्रेसिडेंट हैं, दो प्रेसिडेंट काफ़ी लंबे समय से रूल कर रहे हैं जब से कजाकिस्तान बना है 1991 से, ठीक है। यूएसएसआर टूट के कजाकिस्तान बना था, तब से यहाँ पर वो लोग रूल करते हुए नजर आएंगे। लोग पहले से नाराज़ थे। अभी इन्होंने 2 जनवरी को एलपीजी के प्राइसेस बढ़ा दिए, 100% से एलपीजी के प्राइसेस को इंक्रीज़ किया गया, जिसकी वजह से लोग नाराज़ हुए, लोगों ने प्रोटेस्ट किया और ये प्रोटेस्ट काफ़ी बढ़ चुका है। आज के टाइम पर काफ़ी विवाद क्रिएट हो चुके हैं। लोग यहाँ पर इन सरकार को हटाने की बात करते हैं क्योंकि मैंने आपको बताया ना लंबे समय से यहाँ पर ये रुके पड़े हैं। तो कजाकिस्तान के अंदर आज के टाइम पर ये क्राइसिस नज़र आ रहे हैं। उसके बाद क्या हुआ, रशिया ने अपने सिक्योरिटी फोर्स को भेजा, क्योंकि हुआ क्या था, कजाकिस्तान ने मदद मांगी थी रशिया से कि बिल्कुल यहाँ पर अगर मदद नहीं करी गई कजाकिस्तान की तो कजाकिस्तान फेल हो जाएगा, ठीक है, कंट्री फेल मार जाएगी, तो यहाँ पे मदद की जाए। तो रशिया ने यहाँ पर मदद भेजी, अपने सोल्जर्स यहाँ पे भेजे हैं, अपने सोल्जर्स डिप्लॉय करे हैं, ये आपको ध्यान रखना है। अब ये क्यों डिप्लॉय करेगा, क्योंकि कजाकिस्तान रशिया सब सी एस टी ओ के पार्ट हैं। सी एस टी ओ क्या होता है, यह है कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। यहाँ पर क्या है, जो रशिया हो गए या फिर आप कह सकते हो चार दूसरे मेंबर्स भी हैं सोवियत रिपब्लिक के, तो ये सबने अपने ट्रूप्स भेजे, अपने सारे सोल्जर्स भेजे कजाकिस्तान के अंदर चीज़ों को संभालने के लिए, वापस से चीज़ों को रिस्टोर करने के लिए। और फिलहाल यहाँ पर जो आज के टाइम पर कजाकिस्तान के प्रेसिडेंट हैं तोकायेव, इन्होंने बता दिया रशियन काउंटर पार्ट पुतिन को और बोल दिया सिचुएशन आज के टाइम पर कंट्री के अंदर स्टेबलाइज हो रही है, स्टेबलाइज हो चुकी है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सोल्जर्स भेजे गए अलग अलग कंट्रीज़ के थ्रू, तो यहाँ पर सिचुएशन को स्टेबलाइज किया गया, प्रोटेस्टर्स को अभी रोक दिया गया है। तो मैंने आपको बताया सी एस टी ओ मेंबर्स ने अपने सोल्जर्स भेजे हैं कहाँ पर, कजाकिस्तान में। तो सी एस टी ओ क्या है मैं आपको उसके बारे में बता देता हूँ, इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसकी फुल फॉर्म आपको पता चल गई है, collective security treaty organisation. Basically ये एक इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, जो भी कंट्रीज़ हैं, ठीक है, छह कंट्रीज़ आपको देखने को मिलेगी, इनकी सरकारें मिलकर काम करती हैं। इसको 2002 के अंदर लाया गया था, इसको ट्रेस किया गया था, आप कह सकते हो कि आ, मतलब इसके बारे में चर्चा 1992 से होती थी, लेकिन यहाँ पर लेकर हम लोग इसको इफेक्ट में 2002 से लेकर आए हैं, 2002 से ये काम कर रहा है। इसका हेडक्वार्टर रशिया की कैपिटल मॉस्को के अंदर देखने को मिलेगा। इसका मेन ऑब्जेक्टिव है जितने भी नेशंस आपको सी एस टी ओ के अंदर देखने को मिलेंगे उनके बीच में शांति को प्रमोट करना, उनके बीच में एक सिक्योरिटी को बनाकर रखना, ठीक है। तो ये यहाँ पर इसका मेन मकसद होता है। इसके अंदर कितने नेशंस हैं, तो अगर हम बात करें आज के टाइम पर इसके अंदर Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia और तजाकिस्तान, ये कंट्रीज़ आज के टाइम पर करंट सी एस टी ओ की मेंबर्स हैं। अफगानिस्तान और सर्बिया आज के टाइम पर ऑब्जर्वर स्टेटस लेकर बैठी हैं, मतलब ऑब्जर्वर स्टेटस हैं, ऑब्जर्वर कंट्रीज़ हैं सी एस टी ओ की, तो आपको ध्यान रखना है। बट यहाँ पर बोला गया इनका मेन काम क्या है, मैंने आपको बता दिया इनका मेन काम क्या है। इनका मेन काम यही है कि आपस में कोई एक तरीके से कंट्री के बीच में प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है तो साथ मिलकर काम करना। जैसे नेटो है ना, उसी प्रकार से सी एस टी ओ है, ठीक है, ये आप लोग देख पाओगे। नेटो है उसी प्रकार से सी एस टी ओ है। नेटो के अंदर बोलते हैं कि एक कंट्री के ऊपर अटैक हुआ, सब कंट्री के ऊपर अटैक हुआ, उसी प्रकार से कोई प्रॉब्लम आती है तो ये सारी कंट्री साथ में रहती हैं, जैसा अभी आप लोगों ने देखने को मिला है। और अभी भी यहाँ पर आप कह सकते हो कि कंट्री ने क्या किया, बहुत सारी जो सी एस टी ओ के मेंबर्स हैं वो सबने अपने फोर्सेस भेजी कजाकिस्तान के अंदर और चीज़ों को संभाला, क्योंकि सिचुएशन काफ़ी ख़राब थी। और कजाकिस्तान के अंदर अब हुआ क्या है वो इसके अंदर मैंशन किया गया, जो कि मैंने अभी आप लोग को सिंपल से शब्दों में बता दिया। महंगाई वगैरह बढ़ाई गई, जो कि लोग जिसकी वजह से परेशान हुए, लोगों ने प्रोटेस्ट करना चालू हुआ, चालू किया। आई होप आप लोग को सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। ना वो यहाँ पर यही थे इंपॉर्टेंट आर्टिकल, और संडे के न्यूज़पेपर में ज़्यादा कुछ खास, खास आता नहीं है, ये कुछ खास था। तो आई होप आप लोग को सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो चुकी हैं। नाउ मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।